Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi. मैं लाली वर्मा आप सभी बारहवीं कक्षा के विद्यार्थियों का बहुत बहुत स्वागत करती हूं और आशा भी करती हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, खुश होंगे, प्रसन्नचित होकर परीक्षा की तैयारियों में लग रहे होंगे। प्रिय विद्यार्थियों, हम सबकी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। बहुत अच्छे से सभी विषय की पढ़ाई कीजिए और ध्यानपूर्वक सभी प्रश्नों को देखिए, समझिए और पेपर में धमाल मचा दीजिएगा। प्रिय विद्यार्थियों, इस वीडियो में लेकर आई हूं आप सभी के लिए कक्षा बारहवीं हिंदी elective का CBSE sample question paper solution 2022-23। आपका कोड है 002। जी हाँ, बात कर रही हूं मैं हिंदी elective, या हिंदी में इसको कहते हैं ऐच्छिक, elective को ऐच्छिक, हिंदी ऐच्छिक, जिसका कोड है 002। सैंपल पेपर सॉल्व हम करने वाले हैं इस वीडियो में कि किस तरह के पेपर या किस तरह के क्वेश्चंस आपकी बोर्ड परीक्षा में सीबीएसई द्वारा पूछे जाने वाले हैं, क्योंकि ये जो सैंपल पेपर हम सॉल्व करेंगे ये भी सीबीएसई द्वारा ही रिलीज किया गया है। इसी को देखना है, सुनना है, समझना है, ताकि आपके मस्तिष्क में एक फॉर्मेट तैयार हो जाए, एक फॉर्मेट फिट हो जाए कि हाँ, इस तरह से हमें पेपर सॉल्व करना है या इस तरह का हमारा पेपर परीक्षा में आने वाला है। आपको ये तो पता ही होगा कि तीन घंटे का समय प्राप्त होता है आपको, दिया जाता है आपको, और साथ ही साथ पेपर होता है आपका अस्सी नंबर का। अब प्रश्न किस तरह से पूछे जाएंगे, तीस या चालीस या पचास या खंड होंगे, वो सब कुछ जानने वाले हम इस वीडियो में। तो आ जाइए मेरे साथ, चलते हैं और शुरू करते हैं सैंपल पेपर। और सबसे पहले हम जानते हैं सामान्य और आवश्यक निर्देश। भले ही इनको सामान्य निर्देश कहा जाता है, लेकिन ये सामान्य निर्देश, यदि हम सामान्य निर्देशों को सामान्य सा समझ लेंगे तो ये हमारे लिए बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। ये सामान्य निर्देश ही हमें कक्षा में असामान्य बताएंगे, अर्थात ऐसा विशेष बना देंगे। जब हम इन सामान्य निर्देशों को ध्यानपूर्वक पढ़ लेंगे तो इनके माध्यम से हम सभी प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे तरीके से करके आ जाएंगे। सो बस अब बारी है आपकी। जो भी आप पढ़ाई करते हैं, जितना भी आप ध्यान केंद्रण के साथ फुल्ली फोकस्ड होकर पढ़ाई करेंगे, ध्यानपूर्वक क्वेश्चंस पढ़ेंगे, सभी निर्देशों का ध्यानपूर्वक पालन करेंगे, तो मैं आपको पक्का कहती हूं कि आप बहुत अच्छे अंक प्राप्त करेंगे ही करेंगे। समझ में आया? आइए जानते हैं सामान्य निर्देशों के बारे में क्या कहा गया है, जो कि आपके प्रश्न पत्र के बिल्कुल सबसे ऊपर जो फ्रंट पेज रहेगा उसमें लिखे रहेंगे। अक्सर विद्यार्थी क्या करते हैं, सामान्य निर्देशों को नहीं पढ़ते और जल्दी से पेपर पलटकर क्वेश्चंस पर चले जाते हैं। आप ऐसी भूल मत कीजिएगा, क्योंकि सामान्य निर्देश पढ़ने से ही हमें पता चलता है कि प्रश्न कितने हैं, टोटल प्रश्न कितने हैं, खंड कितने हैं, कितने अंक किस खंड में दिए गए हैं, सब कुछ इन निर्देशों के माध्यम से पता चलता है। तो इन निर्देशों को अभी तो मेरे मुंह से ध्यानपूर्वक सुन लीजिए और जब आप परीक्षा हॉल में बैठेंगे तो ध्यानपूर्वक पढ़ भी लीजिएगा, ठीक है।
आइए देखते हैं। निर्धारित समय है तीन घंटे और आपके जो पूर्णांक है, मैक्सिमम मार्क्स है अस्सी नंबर। अस्सी नंबर का आपका पेपर है और समय है आपका तीन घंटे, ठीक है। तीन घंटे का समय है, अस्सी नंबर का पेपर है। चलिए चलते हैं। इस प्रश्न पत्र में दो खंड हैं, खंड आ और बा। कुल प्रश्न चौदह हैं, ठीक है। कुल प्रश्न चौदह हैं। खंड कितने हैं? दो, खंड आ और खंड बा। खंड आ में अड़तालीस, अड़तालीस पता है ना, अड़तालीस वस्तु परक प्रश्न पूछे गए हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस अड़तालीस। दिए गए निर्देशों का पालन करते हुए कुल चालीस प्रश्नों के उत्तर देना है आपको। जो भी प्रश्नों के अंदर जो भी निर्देश दिए जाएंगे, निर्देशों का पालन करते हुए आपको अड़तालीस में से चालीस प्रश्नों के उत्तर करके आना है, ठीक है। दूसरा है खंड बा। खंड बा में वर्णात्मक सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस पूछे गए हैं, आंतरिक विकल्प भी दिए गए हैं। आंतरिक विकल्प समझते हैं, प्रश्नों में ही दिया जाएगा, क्योंकि देखो ये जो खंड आ है वो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस है जिसमें एमसीक्यूज पूछे जाएंगे आपके, ठीक है, एमसीक्यूज रहेंगे। जबकि वर्णात्मक प्रश्न जो खंड बा है उसमें सब्जेक्टिव प्रश्न रहेंगे। यहां पर आपको अपनी लिखने की कुशलता उजागर करनी है, दिखा देना है कि हम लिखने में भी सबसे आगे हैं, ठीक है। तो यहां पर एमसीक्यूज आएंगे जो कि खंड आ भी चालीस नंबर का रहेगा और खंड बा भी चालीस नंबर का रहेगा। बहुत से विद्यार्थी खुश हो जाते हैं कि यस, अब हम चालीस नंबर के एमसीक्यूज आ रहे हैं, हम तो यूं चुटकियों में कर देंगे। चुटकियों में करने की कोशिश मत करना, क्योंकि अक्सर जल्दबाजी में निर्णय गलत हो जाते हैं। ध्यानपूर्वक पढ़ोगे बिल्कुल उत्तर सही होंगे, चालीस में से चालीस आप प्राप्त कर लोगे। खंड बा की तरफ चलते हैं। वर्णात्मक प्रश्न पूछे गए हैं जिनमें आंतरिक विकल्प भी दिए गए हैं। आंतरिक विकल्प का अर्थ है प्रश्न दिया जाएगा कोई भी कि निम्नलिखित में से तीन प्रश्नों में से किन्हीं दो के उत्तर दीजिए, तीन प्रश्नों में से किन्हीं दो के उत्तर दीजिए, या पांच प्रश्नों में से किन्हीं चार के उत्तर दीजिए, या चार प्रश्नों में से किन्हीं तीन के उत्तर दीजिए। तो उस प्रश्न को आपको ध्यानपूर्वक पढ़ना है। प्रश्न को ध्यानपूर्वक पढ़ोगे बहुत अच्छे से, आपके तीन घंटे में आपका पेपर सॉल्व हो ही जाएगा। बिना घबराहट के खुद पर भरोसा करके पढ़ाई करो और अच्छे से पेपर करके आओ, बस यही हम चाहते हैं, ठीक है। अब हम चलते हैं आगे।
निर्देशों को बहुत सावधानी से पढ़िए और उनका पालन कीजिए। लिखा भी है यहीं, निर्देश खुद ये निर्देश दे रहा है कि निर्देशों को बहुत सावधानी से पढ़िए और उनका पालन कीजिए। पढ़ोगे ध्यान से, पालन करोगे तो अवश्य सफल हो जाओगे। दोनों खंडों के प्रश्नों के उत्तर देना अनिवार्य है। जो भी आंतरिक विकल्प दिए हैं उन प्रश्नों को पढ़ना और उत्तर देना। यथासंभव दोनों खंडों के प्रश्नों के उत्तर क्रमशः लिखिए। यथासंभव दोनों खंडों के प्रश्नों के उत्तर क्रमशः लिखिए। क्रमशः समझते हैं, सीरियल वाइज। मैं तो आपसे ये कहूंगी कि आपको सीरियल वाइज ही लिखना है। जैसे ये आपका प्रश्न पत्र है, ठीक है, खंड का मतलब खंड आ, खंड आ की यदि हम बात करें तो खंड आ में जितने भी प्रश्न होंगे उनको कर देना। उसके बाद खंड बा पर जाना, फिर उसमें जितने भी प्रश्न हो फिर सॉल्व करना। खंड आ और खंड बा इसी सीरियल में करना। यदि आपको खंड आ का कोई प्रश्न नहीं बन रहा है तो उतना स्पेस छोड़ देना, उस प्रश्न को स्किप मत कर देना। ऐसा नहीं है कि जगह भी मत छोड़ना, स्पेस छोड़ देना। कोई सा भी प्रश्न यदि आपको नहीं आ रहा है, प्रश्न लिख दो, स्पेस छोड़ दो। वैसे भी खंड आ तो बहुविकल्पीय है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हैं, तो उसमें क्या दो लाइंस छोड़ दो बस, जो सही होगा उसको आप बाद में देख लेना। क्योंकि जब और खंड बाकी यदि हम बात करें तो ये आपका सब्जेक्टिव, यहाँ आपको लिखना है, तो क्रम अनुसार ही करना, सीरियल वाइज ही उत्तर करना। जिससे होता क्या है, ध्यान से सुनो प्लीज, कि जब चेकर के हाथ में आपकी कॉपीज जाती हैं, यदि लिख देंगे खंड आ का चौथा, फिर लिख देंगे खंड बा का तीसरे का पहला, नो, बड़ा हौच पौच हो जाता है, बड़ा अजीब सा लगता है, बड़ा दिमाग सा खराब हो जाता है। तो ऐसा आप नहीं करेंगे, आप सीरियल वाइज उत्तर लिखेंगे ताकि जो चेकर है वो बहुत अच्छे से आपकी, बहुत अच्छे फ्लो में आपकी कॉपी देखते जाएं, देखते जाएं और आपको अंक प्राप्त हो जाएं, ठीक है। उसी तरह से खंड बा में जो नहीं आ रहा है स्पेस छोड़ दो, ओके। अब देखो कि समय आधा घंटा बचा है, ढाई घंटे में आपको पूरा पेपर अच्छे से कर देना है। क्यों कह रही हूं? ताकि आप ढाई आधा घंटा जो बचेगा उसमें जो प्रश्न आपने नहीं किए हैं, जो स्पेस आपने छोड़ा है, उन उत्तरों को शांतिपूर्वक आप लिख सको और लास्ट के 10 मिनट में आप एक बार फिर क्रॉस चेक करो कि कहीं कुछ रह तो नहीं गया है, कहीं कुछ छूट तो नहीं गया है। ये करोगे और स्पीड आपको स्टार्टिंग से अच्छी रखना है, ठीक है। लिखने की प्रैक्टिस कीजिए, सैंपल पेपर सॉल्व कीजिए। बिल्कुल जैसे अभी ये सैंपल पेपर है, अभी आप पढ़ रहे हो, सुन रहे हो, ठीक है, इसको फिर बिल्कुल टाइम के अकॉर्डिंग करना कि आपने जो सैंपल पेपर सॉल्व कर चुके हो ऑलरेडी, उसको आप कितने घंटे में पूरा कर पा रहे हो। यदि आप इसको दो घंटे में पूरा कर पा रहे हो, इसका मतलब आप जो परीक्षा में पेपर आएगा उसको तीन घंटे में सॉल्व कर ही लोगे। समझ में आया? तो इस तरह से यथासंभव दोनों खंडों के प्रश्नों के उत्तर आपको सीरियल वाइज ही देना है, क्रमशः ही देना है।
चलते हैं खंड आ, वस्तु परक प्रश्न की ओर, अर्थात एमसीक्यूज की ओर। ठीक है, एमसीक्यूज जो कि आपके 40 नंबर के पूछे जाएंगे। सबसे पहला प्रश्न है अपठित गद्यांश, जो कि 10 नंबर का है। 10 नंबर का अपठित गद्यांश, 10 प्रश्न पूछे जाएंगे, एक एक नंबर के प्रश्न होंगे। ऐसा नहीं है कि 12 प्रश्न पूछे जाएं और उसमें से आपको 10 करना है। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस हैं, हर क्वेश्चन में आपको वैकल्पिक मिल रहे हैं ना, तो 12 में से 10 नहीं है, 10 ही प्रश्न पूछे जाएंगे, 10 ही नंबर का है। ठीक है, अब देखो निम्नलिखित गद्यांश को ध्यानपूर्वक, ये ध्यानपूर्वक शब्द ऐसे ही नहीं लिख देते हैं बेटा, ये ध्यानपूर्वक प्रश्न आप पढ़ोगे तो सभी जो भी आपके नीचे लिखा रहेगा, चाहे गद्यांश हो या पद्यांश हो, वो आपको समझ में आ जाएगा। निम्नलिखित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर सर्वाधिक उपयुक्त उत्तर वाले विकल्प चुनकर लिखिए। और एक बात बताऊं, देखो लिखा है ना, विकल्प चुनकर लिखिए, कभी भी ये भूल मत करना। ध्यान दे दो सब लोग, यहां ध्यान दे दो, ऐसा मत कहना कि पहले का सही उत्तर का है बस हो गया, नहीं। क्या करना होगा आपको, पहले का उत्तर यदि का सही है तो उसमें जो भी शब्द लिखा है, जो भी वाक्य लिखा है, उस वाक्य को भी आपको लिखकर आना है। अकेला का खा गा उत्तर लिखकर मत आ जाना। जो का है सही तो उसका पूरा सेंटेंस भी लिखकर आना। इसलिए लिखा है उपयुक्त उत्तर वाले विकल्प चुनकर लिखिए। सिर्फ विकल्प मत चुनो कि का खा गा, का है तो का अकेले लिख दो, खा है तो खा अकेले लिख दो। ठीक है, आपको उसमें जो भी वाक्य दिया है, जो भी शब्द दिया है, उसके साथ साथ आपको वो शब्द भी लिखना है। क्लियर? चलते हैं गद्यांश की तरफ। संस्कृति और सभ्यता, ये दो शब्द हैं और इनके अर्थ भी अलग अलग हैं। सभ्यता मनुष्य का वह गुण है जिससे वह अपनी बाहरी तरक्की करता है। संस्कृति वह गुण है जिससे वह अपनी भीतरी उन्नति करता है और करुणा, प्रेम एवं परोपकार सीखता है। क्या है संस्कृति, क्या है? देखो, सभ्यता मनुष्य का वह गुण है जिससे वह अपनी बाहरी तरक्की करता है। सभ्यता बाहरी तरक्की, संस्कृति आंतरिक उन्नति। ठीक है, सभ्यता बाहरी प्रगति मतलब तरक्की और संस्कृति आंतरिक, जिससे प्रेम परोपकार सीखता है। आज रेलगाड़ी, मोटर और हवाई जहाज, लंबी चौड़ी सड़कें और बड़े बड़े मकान, अच्छा भोजन और अच्छी पोशाक, ये सभी सभ्यता की पहचान है। क्योंकि सभ्यता क्या है? सभ्यता मनुष्य का वह गुण है जिससे वह बाहरी तरक्की कर रहा है। ये सब बाहरी दिख, दिखने वाली है ना, मोटर, गाड़ी, ऊंचे ऊंचे भवन, ये सब सभ्यता है। <clears throat> और जिस देश में इसकी जितनी ही अधिकता है उस देश को हम उतना ही सभ्य मानते हैं कि वाह क्या उन्नत देश है, क्या विकसित देश है। मगर संस्कृति इन सबसे कहीं बारीक चीज है, बहुत महीन चीज है। यह वह मोटर नहीं, मोटर बनाने की कला है। जो दिखती नहीं है वो संस्कृति है, जो दिखती है वो सभ्यता है। मकान नहीं, मकान बनाने की रुचि है। संस्कृति धन नहीं, गुण है। समझ में आया? तो सभ्यता बाहरी उन्नति और संस्कृति आंतरिक प्रकृति। संस्कृति ठाट बाट नहीं है, विनय और विनम्रता है। एक कहावत है कि सभ्यता वह चीज है, सभ्यता वह चीज है जो हमारे पास है, लेकिन संस्कृति वह गुण है जो हम में छिपा हुआ है। क्या है? सभ्यता वह चीज है जो हमारे पास है, जो सबको दिखाई दे रही है कि मेरे पास पेन है, मेरे पास बड़ा घर है, बड़ी गाड़ी गाड़ी है। ये क्या है? ये सभ्यता है जो सबको दिखाई दे रही है। लेकिन संस्कृति वह गुण है जो हम में छिपा हुआ है। विनम्रता, ईमानदारी, सच्चाई, है ना, परोपकार, ये सब संस्कृति के अंदर आते हैं। हमारे पास घर होता है, कपड़े होते हैं, मगर ये सारी चीजें हमारी सभ्यता के सबूत हैं, जबकि संस्कृति इतने मोटे तौर पर दिखलाई नहीं देती। यह बहुत ही सूक्ष्म, मतलब बहुत सूक्ष्म, मतलब बहुत छो, छोटी नहीं, बारीक कहेंगे, और महीन चीज है। वह हमारी हर पसंद, हर आदत में छिपी रहती है। मकान बनाना सभ्यता का काम है, लेकिन हम मकान का कौन सा नक्शा पसंद करते हैं यह हमारी संस्कृति बतलाती है। मार्केट है, बाजार है, बहुत सारी ड्रेसेस हैं, कौन सी चूज करना है वो हमारी संस्कृति है कि हम किस संस्कृति के हैं, हम किस कल्चर के हैं। ठीक है, आदमी के भीतर काम, क्रोध, लोभ, मद, मोह और मत्सर, ये छह विकार प्रकृति के दिए, परंतु अगर ये विकार बेरोक टोक छोड़ दिए जाएं तो आदमी इतना गिर जाए कि उसमें और जानवर में कोई भेद नहीं रह जाएगा। इसलिए आदमी इन विकारों पर रोक लगाता है। इन दुर्गुणों पर जो आदमी जितना ज्यादा काबू कर पाता है उसकी संस्कृति भी उतनी ही ऊंची समझी जाती है। संस्कृति का स्वभाव है कि वह आदान प्रदान से बढ़ती है। संस्कृति का स्वभाव, कोई व्यक्ति यदि ज्ञानी है तो यदि अपने ज्ञान को वो बांटता है तो उसका ज्ञान और भी बढ़ता है ना। जबकि सभ्यता यदि दे दोगे, जैसे आज मेरे पास हजार रुपए है, मैं पांच सौ किसी को दे दूंगी तो मेरे पास पांच सौ ही रहेंगे। जबकि संस्कृति, यदि मैं अच्छी बातों का, अच्छे ज्ञान का दूसरों में प्रचार प्रसार करूंगी तो मुझे और ज्यादा नॉलेज मिलेगा और ज्यादा ज्ञान मिलेगा। तो संस्कृति वह स्वभाव है जो आदान प्रदान से बढ़ती है। जब दो देशों या जातियों के लोग आपस में मिलते हैं तब उन दोनों की संस्कृतियां एक दूसरे को प्रभावित करती हैं। इसलिए संस्कृति की दृष्टि से वह जाति या वह भेद, वह देश बहुत ही धनी समझा जाता है जिसमें ज्यादा से ज्यादा देशों या जातियों की संस्कृतियों से लाभ उठाकर अपनी संस्कृति का विकास किया हो। जैसे भारत, भारत में अनेक संस्कृति हैं, सभी को अपने अपने धर्म के अनुसार सभी को धर्म मनाने की स्वतंत्रता है, क्योंकि भारत हमारा धर्मनिरपेक्ष राज्य है। ठीक है, आइए चलते हैं हम प्रश्न पर। गद्यांश में सभ्यता को बाहरी तरक्की बताया गया है क्योंकि यह इच्छा पूर्ति में सक्षम है, भौतिक साधनों की द्योतक है, द्योतक का अर्थ होता है देने वाली, ठीक है, संस्कृति से भिन्न पहचान लिए है, या फिर करुणा, प्रेम एवं परोपकार सिखाती है। सभ्यता की बात की जा रही है, याद रखना, सभ्यता जो बाहरी होती है कैसी है, इच्छा पूर्ति में सक्षम है, भौतिक साधनों की द्योतक है, संस्कृति से भिन्न पहचान लिए है, या फिर करुणा, प्रेम और परोपकार सिखाती है। तो उत्तर होगा आपका दूसरा, क्योंकि जो सभ्यता है वो भौतिक, फिजिकल जो भी सामान है, साधन है, उनकी द्योतक है। गाड़ी, मोटर, बंगला, ये सब जो दिखाई दे रहा है, भौतिक सुख सुविधाएं, वो है सभ्यता। ठीक, तो ये आ जाएगा सभ्यता के अंदर। दूसरा है, सभ्यता और संस्कृति का मूलभूत अंतर क्रमशः, मतलब सभ्यता और संस्कृति में क्रमशः कैसा अंतर है। रेलगाड़ी विनय, प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष, बाहरी तरक्की, भीतरी द्वंद्व, रिवाज या सीख। तो यहां पर आपका आंसर आ जाएगा प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष। ठीक है, जो दिखाई दे रहा है, वेशभूषा, चश्मा, पेन, ये जो भी पहने हुए हैं, वो क्या है, सभ्यता। और संस्कृति क्या है, जैसे हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर रहते हैं ना, हार्डवेयर को हम देख सकते हैं, छू सकते हैं, उठाकर टच कर सकते हैं, लेकिन सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर संस्कृति है, हार्डवेयर सभ्यता है। ठीक है, तो प्रत्यक्ष है सभ्यता और अप्रत्यक्ष है संस्कृति। ठीक है, समझ में आया? संस्कृति को महीन चीज कहने से लेखक सिद्ध करना चाहते हैं कि संस्कृति अत्यंत तुच्छ है, नो। अत्यंत महत्वहीन है जिसका कोई महत्व नहीं है, नो। अत्यधिक उपयोगी है या अति सर्वश्रेष्ठ है। क्या कहना चाहते हैं लेखक? कहना चाहते हैं कि यह अति सर्वश्रेष्ठ है। यहां पर महीन चीज, हीरे का छोटा सा टुकड़ा भी बहुत बड़ी कीमत रखता है। वहीं पर यदि लोहा इतना बड़ा भी होगा तो उसके बराबर कीमत नहीं रखता है। ठीक है, तो यहां पर संस्कृति को अति महीन चीज मतलब अति सर्वश्रेष्ठ। जो अति सर्वश्रेष्ठ होता है वो हर कहीं दिखाई नहीं देता है। यदि हर कहीं दिखाई देगा तो सब तो सर्वश्रेष्ठ हो जाते। तो सर्वश्रेष्ठ मतलब जो सबसे श्रेष्ठ हो। ठीक, अगला है, निम्नलिखित वाक्यों में से सभ्यता के संदर्भ में कौन सा वाक्य सही है? प्रश्नों को ध्यान से पढ़ना। निम्नलिखित वाक्यों में से सभ्यता के संदर्भ में कौन सा वाक्य सही है? सभ्यता मनुष्य के स्वाधीन चिंतन की गाथा है। सभ्यता मानव के विकास का विधायक गुण है। सभ्यता मानव को कलाकार बना देती है या सभ्यता संस्कृति से अधिक महत्वपूर्ण है। क्या लगता है आपको, पहला चिंतन की गाथा है या विकास का विधायक गुण है या मानव को कलाकार बना देती है या फिर सभ्यता संस्कृति से अधिक गुण है? तो ये हो जाएगा सभ्यता मानव के विकास, मतलब सभ्यता से ही किस देश की कितनी उन्नति प्रगति हुई है, कितना देश, कौन सा देश उन्नत है, ये किस पर आधारित है, उसके पास क्या है, कितने शिक्षित लोग हैं, कितने साधन है, उससे ही उसका विकास मापा जाता है। ठीक, संस्कृति की प्रवृत्ति है आदान प्रदाय, देना लेना, ठीक है, या फिर आदाय और प्राप्ति, सिर्फ मतलब प्राप्ति, देना और सिर्फ लेना, या बेचना और खरीदना, या आबाद और बर्बाद। तो यहां पर आ जाएगा आपका आदाय प्रदाय। ठीक है, जितना हम बांटेंगे उतना ही बढ़ेगा। वो सुना होगा आपने मीरा बाई का जो था, दिन दिन बढ़त सवायो, ठीक है, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो। मकान के लिए नक्शा पसंद करना हमारी संस्कृति का परिचायक है। ऐसा इसलिए कहा गया है क्योंकि घर हमारी सभ्यता की पहचान है, अन्य लोगों से जोड़ने का माध्यम है, नक्शे के बिना मकान बनाना कठिन है, या फिर हमारी सोच समझ को उजागर करता है। और जो संस्कृति है वो क्या है इसमें से? इसमें है हमारी सोच समझ को उजागर करता है, क्योंकि संस्कृति हमारी आंतरिक पहचान है, हमारी विचारों से रिलेटेड है संस्कृति, जबकि सभ्यता भौतिक साधनों से। अन्य संस्कृतियों का लाभ उठाकर अपनी संस्कृति का विकास करना दर्शाता है। कहीं कहीं से हमने बहुत सारी संस्कृति ली, जैसे हम किसी में कोई बात हमें बहुत अच्छी लगी और हमने उस बात को ग्रहण कर ली, ना किसी को वो बात दिख रही है। कहते हैं ना कि जो गुणी होता है वही दूसरों के गुणों को समझ पाता है, जो सम्मानीय होता है वही दूसरों को सम्मान भी देता है। तो अन्य संस्कृतियों का लाभ उठाकर अपनी संस्कृति का विकास करना क्या दर्शाता है? समरसता, संपूर्णता, सफलता या संपन्नता। तो यहां पर आ जाएगा आपका संपन्नता, मतलब कौन व्यक्ति कितना गुणी है, कितना संपन्न है, वो उसकी सोच से समझ में आ जाएगा। मनुष्य की मनुष्यता इसी बात में निहित है कि वह सभ्यता और संस्कृति का प्रचार प्रसार करता रहे।
संस्कृति की समृद्धि के लिए कटिबद्धता बनाए रहे, सभ्यता की ऊंचाई की प्राप्ति के लिए प्रयत्नशील रहे, या फिर मानसिक त्रुटियों पर नियंत्रण पाने के लिए चेष्टावान रहे। मनुष्यता की, मनुष्य की मनुष्यता इसी बात में निहित है कि वह मानसिक त्रुटियों पर नियंत्रण पाने के लिए चेष्टावान रहे। त्रुटि मतलब समझते हो, गलतियां। जो भी मानसिक, जो भी हमसे गलतियां हो जाती हैं उन पर हमें नियंत्रण करना होगा, उन पर कंट्रोल करना होगा और उनको रिपीट नहीं करना होगा और उनकी हमेशा चेष्टा, मतलब हमेशा प्रयत्नशील रहना है कि हमें और अच्छा सीखना है। अब जो भी गलतियां हो गई हम उनको दोहराएंगे नहीं। यही बुद्धि और विवेकशील व्यक्ति की पहचान है। ठीक, अगला है, आदमी और जानवर का भेद समाप्त होना दर्शाता है। सामाजिक असमानता, चारित्रिक पतन, सांप्रदायिक भेदभाव या अणुमात्रिक गिरावट। यहाँ पर आदमी और जानवर का भेद समाप्त होना दर्शाता है चारित्रिक पतन। कहते हैं ना कि पाशविक प्रवृत्ति का हो गया है आजकल मानव। पशु जैसा यदि व्यवहार मनुष्य करने लगे तो फिर मनुष्य और पशु में क्या अंतर रह जाएगा। मनुष्य जो सर्वश्रेष्ठ प्राणी कहलाता है। ठीक है, अगला, सुसंस्कृत व्यक्ति से तात्पर्य है। एक सुसंस्कृत व्यक्ति किसे कहेंगे? विकारग्रस्त व्यक्ति, विकासशील व्यक्ति, विचारशील व्यक्ति या विकार मुक्त व्यक्ति। विकारग्रस्त मतलब रोगों से, बुराइयों से, <coughs> सॉरी, जिसमें बुराइयां हों, जो हमेशा विकास की ओर जाता रहे, जो हमेशा बहुत अच्छे अच्छे मतलब सोचता रहे या विचारों से मुक्त रहे। विकार मुक्त, विकार मुक्त, जो बुराइयों से मुक्त रहे वही सुसंस्कृत व्यक्ति कहलाएगा। ठीक है, ये रहे हमारे दस प्रश्न और हमारा हुआ अपठित गद्यांश दस में से दस नंबर पक्के। चलते हैं दूसरे प्रश्न की ओर। नीचे दो अपठित काव्यांश दिए गए हैं। किसी एक काव्यांश पर आधारित प्रश्नों के सर्वाधिक उपयुक्त उत्तर वाले विकल्प चुनकर लिखिए। अब यहाँ पर साफ साफ लिखा है कि नीचे दो अपठित काव्यांश दिए गए हैं, किसी एक किसी एक काव्यांश के प्रश्नों के उपयुक्त उत्तर वाले विकल्प चुनकर लिखना है। लिखा है, निर्मम कुम्हार की थापी से कितने रूपों में कुटी पिटी, निर्मम कुम्हार की थापी से कितने रूपों में कुटी पिटी, हर बार बिखेरी गई किंतु, हर बार बिखेरी गई किंतु, मिट्टी फिर भी तो नहीं मिटी। आशा में निश्चल पल जाए, छलना में पड़कर छल जाए, सूरज दमके तो तप जाए, रजनी ठमके तो ढल जाए।
यूं तो बच्चों की गुड़िया सी, यूं तो बच्चों की गुड़िया सी, भोली मिट्टी की हस्ती क्या, आंधी आए तो उड़ जाए, पानी बरसे तो गल जाए, फसलें उगती फसलें कटती, लेकिन धरती चिर उर्वर है। चिर उर्वर है मतलब हमेशा हमेशा के लिए वो उपजाऊ है। सौ बार बने सौ बार मिटे, सौ बार बने सौ बार मिटे, लेकिन धरती अविनश्वर है, कभी नष्ट नहीं होगी। ठीक है, मिट्टी गल जाती पर उसका विश्वास अमर हो जाता है, मिट्टी गल जाती पर उसका विश्वास अमर हो जाता है। रो दे तो पतझर आ जाए, हंस दे तो मधुर ऋतु छा जाए, झूमे तो नंदन झूम उठे, थिरके तो तांडव शर्माए, यूं मदिरा लय के प्याले सी मिट्टी की मोहक मस्ती क्या। अधरों को छूकर सकुचाए, ठोकर लग जाए छहराए, उनचास मेघ उनचास पवन, अंबर अवनी कर देते सम, वर्षा थमती आंधी रुकती, मिट्टी हंसती रहती हरदम, कोयल उड़ जाती पर उसका विश्वास अमर हो जाता है, मिट्टी गल जाती पर उसका विश्वास अमर हो जाता है। मिट्टी की महिमा मिटने में, मिट्टी की महिमा मिटने में मिट मिट हर बार संवरती है, मिट्टी मिट्टी पर मिटती है, मिट्टी मिट्टी को रचती है। क्या बात है। आइए जानते हैं, कुम्हार को कठोर कहने से कवि कुम्हार की किस प्रवृत्ति को उजागर करता है? कुम्हार को कठोर कहने के पीछे कवि ने कुम्हार की कौन सी प्रवृत्ति को उजागर किया है? सुनना ध्यान से, यहाँ मैं बताने वाली हूं जो कि मान लीजिए यदि का सही है, खा सही है, गा सही है, तो आप सिर्फ का, खा, गा या घा लिखकर मत आना, उसके सामने जो लिखा है उस शब्द को भी लिखकर आना। अत्याचारी है, दृढ़ संकल्पी है, क्रोधी है या स्वच्छ स्वेच्छाकारी है। तो यहाँ जो कुम्हार है वो दृढ़ संकल्पी है, जो ठान कर ही रहता है और एक घड़े का बहुत सुंदरता से निर्माण करता है। तो जब आप कह रहे हैं कि ये खा सही है, तो सिर्फ आप खा अकेला लिखकर मत आना कि आप लिख दो उत्तर ऐसे खा, बस आगे बढ़ जाओ। नहीं, ऐसी भूल मत कीजिएगा। खा के बाद जो दृढ़ संकल्पी लिखा है उसको भी लिखकर आना। समझ में आया? उसको भी लिखकर आना, तब आपको एक नंबर मिलेगा। यदि आपने सिर्फ खा लिख दिया, ये शब्द नहीं लिखा, तो गलत हो जाएगा, मतलब आपको अंक अच्छे प्राप्त नहीं हो पाएंगे। समझ में आया? तो इस तरह से आपको करते जाना है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर।
मिट्टी के गल जाने पर भी उसका विश्वास अमर व अटूट रहता है क्योंकि मिट्टी है। कैसी? चिरवाई, अधीश्वर, अविनीता या चिरस्थाई। कवि ने कहा है कि मिट्टी तो चिरस्थाई है, कभी मर नहीं सकती, कभी नष्ट नहीं हो सकती। कितने तूफान आते हैं, कितनी वर्षा बहा कर ले जाती है, कितने कुम्हार घड़ों का निर्माण करते हैं, लेकिन मिट्टी है और हमेशा रहती है। अगला प्रश्न, ऋतुओं के अनुसार मिट्टी का रोना, हंसना, झूमना विश्लेषित करता है कि मनुष्य की भांति भावुक प्रवृत्ति की है, सबके अनुकूल स्वयं को ढाल लेती है, या फिर प्रकृति में समयानुसार परिवर्तन होता है, या फिर रूप रंग की भिन्नता भौगोलिक भिन्नता है। जैसा कि मैंने कहा था आपसे कि दो ऑप्शंस को तो आप तुरंत क्रॉस कर दोगे कि भाई ये तो नहीं है, लेकिन सबको पढ़ना जरूर, सही के पीछे मत भागना प्लीज। सारे ऑप्शंस को ध्यानपूर्वक पढ़ना और आपको मिल जाएगा सही जवाब कि सबके अनुकूल स्वयं को ढाल लेती है। यदि कुम्हार उसको घड़ा बनाने के लिए आएगा तो वो घड़ा बन जाएगी, किसान उसमें बीज बोएगा तो वो उसकी तरह उपजाऊ हो जाएगी। हर परिस्थिति के अनुसार स्वयं को ढाल लेती है, जीवन जीने की कला सिखाती है मिट्टी। अगला है, उनचास मेघ उनचास पवन के माध्यम से कवि का क्या आशय है? मेघ और पवन की सर्वव्यापकता, प्रकृति के भयावह रूप का प्रदर्शन, कई बार या असंख्य बार का संकेत, या वर्षा व आंधी का निरंतर कर्मरत रहना। उनचास मेघ उनचास पवन क्या संकेत करना चाहते हैं या कवि उसके माध्यम से क्या कहना चाहते हैं? कई बार या असंख्य बार का संकेत कि कई बार पवन आते हैं, कई बार बारिश होती है, फिर भी मिट्टी का अस्तित्व कभी समाप्त नहीं होता। उत्तर है कई बार या असंख्य बार का संकेत। तो आप गा लिखने के साथ साथ ये पूरा वाक्य भी लिखकर आएंगे आंसर में। नेक्स्ट है, यूं तो बच्चों की गुड़िया सी भोली मिट्टी का भावार्थ है। बच्चों की मिट्टी और गुड़िया से खेलना प्रिय है, बच्चों को मिट्टी और गुड़िया से खेलना प्रिय है। गुड़िया की भांति मिट्टी का अस्तित्व व्यर्थ है। मूक मिट्टी को मनुष्य इच्छानुसार रूप प्रदान करता है। मिट्टी मूक है और फसलें उगाकर लोग सेवा करती है। यूं तो बच्चों की गुड़िया सी भोली मिट्टी, गुड़िया की भांति क्या कहना चाहते हैं बताइए। इसका है मूक मिट्टी को मनुष्य इच्छानुसार रूप प्रदान करता है, जिस भी रूप में वो चाहे मिट्टी उस रूप में बिना किसी परेशानी के ढल जाती है। तो ये वाला उत्तर है सही।
पेड़ पौधों का लहराना मिट्टी की किस क्रिया को दर्शाता है? पेड़ पौधों का लहराना मिट्टी की किस क्रिया को दर्शाता है? थिरकना, छलना, टकराना या बसना? तो यहां उत्तर होगा थिरकना, कि मिट्टी थिरकती भी है, मिट्टी खेलती कूदती भी है और फिर भी अपने नित्य निरंतरता के साथ अपने आप को आगे बढ़ाती है। अनेक रूप धारण करने के बाद फिर से मिट्टी में विलय होना कविता की निम्नलिखित पंक्तियों द्वारा स्पष्ट होता है। सौ बार बने सौ बार मिटे। इसका ध्यान रखना कि अनेक रूप धारण करने के बाद फिर से मिट्टी में विलय होना। कौन सी पंक्तियों का लग रहा है ये अर्थ? सौ बार बने सौ बार मिटे, ठोकर लग जाए छहराए, कितने रूपों में कुटी पिटी, या लेकिन धरती चिर उर्वर है। अनेक रूप धारण करने के बाद भी मिट्टी में विलय होना। यस, इसका होगा सौ बार बने सौ बार मिटे। ठीक है, मिट्टी में विलय हो जाना अर्थात वैसा ही हो जाना, कई बार वो घड़ा बन जाती है, फिर घड़ा टूट जाता है, खिलौने बन जाते हैं, फिर खिलौने टूट जाते हैं, फिर से मिट्टी मिट्टी में ही मिल जाती है। कविता का संदेश है मिट्टी के प्रयोग से परिचित करवाना, मिट्टी की मोहक मस्ती की सुंदरता, मिट्टी की महिमा द्वारा प्रेरणा देना, मिट्टी के परोपकारी रूप का वर्णन। मिट्टी के प्रयोग से परिचित करवाना या फिर मिट्टी की मोहक मस्ती की सुंदरता, मिट्टी की महिमा द्वारा प्रेरणा देना। बताइए, आंसर होगा मिट्टी की महिमा द्वारा हम सभी को प्रेरणा देना कि मिट्टी जो सब कुछ सहती है, आंधी तूफान सब कुछ झेलती है, फिर भी खुशी खुशी अपने आप को कई रूपों में बदलती रहती है और हमेशा परस्वार्थ या परोपकार की भावना मन में लिए रहती है। चलते हैं अगले काव्यांश की तरफ। लिखा है अथवा। अथवा का अर्थ होता है या तो आपको पहला वाला पद्यांश करना है सॉल्व या फिर ये, जैसे अंग्रेजी में और रहता है ना, वैसे ही हिंदी में अथवा रहता है। ठीक, काव्यांश है, अब मैं सूरज को नहीं डूबने दूंगा, अब मैं सूरज को नहीं डूबने दूंगा। देखो मैंने कंधे चौड़े कर लिए हैं, मुट्ठियां मजबूत कर ली हैं और ढलान पर एड़ियां जमा कर खड़ा होना मैंने सीख लिया है। घबराओ मत, मैं क्षितिज पर जा रहा हूं।
सूरज ठीक जब पहाड़ी से लुढ़कने लगेगा, मैं कंधे अड़ा लूंगा। देखना वह वहीं ठहरा होगा, अब मैं सूरज को नहीं डूबने दूंगा। मैंने सुना है उसके रथ में तुम हो, तुम्हें मैं उतार लाना चाहता हूं। तुम जो स्वाधीनता की प्रतिमा हो, तुम जो साहस की मूरत हो, तुम जो धरती का सुख हो, तुम जो कालातीत प्यार हो, तुम जो मेरी धमनी का प्रवाह हो। धर्म, धमनी मीन्स ये नब्ज या नाड़ी। तुम जो मेरी चेतना का विस्तार हो, चेतना मतलब बुद्धि, कॉन्शियसनेस, ठीक है। तुम जो मेरी चेतना का विस्तार हो, तुम्हें मैं उस रथ से उतार लाना चाहता हूं। रथ के घोड़े आग उगलते रहें, अब पहिए टस से मस नहीं होंगे। मैंने अपने कंधे चौड़े कर लिए हैं। सूरज जाएगा भी तो कहां, उसे यहीं रहना होगा, यहीं हमारी सांसों में, हमारी रगों में, हमारे संकल्पों में, हमारे रत जगों में। तुम उदास मत हो, अब मैं किसी भी सूरज को नहीं डूबने दूंगा। देखिए, इन पंक्तियों में कवि का निश्चय प्रकट होता है कि वह किस प्रकार का निश्चय होता है प्रकट। पहाड़ी क्षेत्र में जाकर रहेगा, अपने लक्ष्य को पाकर रहेगा, प्रकृति के उपादानों से प्रेरित है या जीवन की ऊहापोह में उलझा है। ऊहापोह मीन्स भाग दौड़, जीवन की भाग दौड़, ठीक है। ऊहापोह मतलब होता है भाग दौड़। तो यहां पर कवि का तात्पर्य है अपने लक्ष्य को पाकर ही रहेगा, चाहे कितनी मुश्किलें आए, चाहे कितनी परेशानियां आए, वो अपने लक्ष्य को पाकर ही रहेगा। अगला प्रश्न है, कवि का तैयार होना दर्शाता है कि वह शारीरिक एवं मानसिक रूप से तैयार है, दुनिया से लड़ने का साहस रखता है, नकारात्मक प्रभाव से बचना चाहता है, या फिर निरंतर कर्मरत एवं उपेक्षित रहता है। कवि का तैयार होना दर्शाता है कि वह शारीरिक और मानसिक रूप से एकदम तैयार है, हर एक मुश्किल का सामना करने के लिए उसने कमर कस ली है। ठीक है, आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। घबराओ मत, मैं क्षितिज पर जा रहा हूं, पंक्ति का भाव है। क्षितिज मतलब, क्षितिज का अर्थ होता है दूर दराज, जहां धरती और आकाश मिलते नजर आते हैं। घबराओ मत, मैं क्षितिज पर जा रहा हूं, पंक्ति का भाव है पाठक के लिए सहृदयता, सूर्य के लिए अटूट श्रद्धा, पर्वतारोहण के लिए प्रयासरत, प्राप्य को पाने के लिए सावधान। तो यहाँ पर आ जाएगा प्राप्य को पाने के लिए सावधान। प्राप्य मतलब जो हमारा लक्ष्य है, जिसे हम प्राप्त करना चाहते हैं उसे प्राप्त कहते हैं। अर्थात प्राप्त करना जिसे हम चाहते हैं उसे हम प्राप्त कह, कहते हैं। प्राप्य, प्राप्त करना चाहते हैं ना, जिसे हम प्राप्त करना चाहते हैं उसे प्राप्य कहते हैं। तो कवि ने घबराओ मत, क्षितिज पर जा रहा हूं, प्राप्य को पाने के लिए सावधान, पूरी तरह से मैं सचेत हूं और अब मैं अपने लक्ष्य को पाकर ही रहूंगा। सूरज द्वारा लोगों के जीवन में सुख, समृद्धि एवं प्रकाश का आगमन होता है। यह कथन दर्शाता है कि सूरज है चित्रात्मक, प्रतीकात्मक, प्रयोगात्मक या वर्णात्मक। तो यहाँ पर सूरज को प्रतीकात्मक मतलब एक सिंबल के रूप में यहाँ पर कवि ने उसका प्रयोग किया है कि इसकी तरह, अर्थात सूरज द्वारा लोगों के जीवन में सुख, समृद्धि एवं प्रकाश का आगमन होता है। तो सूरज एक प्रतीक के माध्यम में यहाँ पर है। सूरज जाएगा भी तो कहाँ, उसे यहीं रहना होगा, कथन दर्शाता है विवशता, स्थायित्व, आत्मबोध या दृढ़ निश्चय। यहाँ पर सूरज दर्शाता है स्थायित्व अर्थात स्टेबिलिटी। कहाँ होगा, हम जब दृढ़ निश्चय रहेंगे, निश्चित कर अपनी जीत, इस आधार पर चलेंगे तो हमारी सफलता निश्चित है। ठीक है, स्थायित्व है। कविता का संदेश क्या है? अनुकूल परिस्थितियों में स्थिरता रखना, अनुकूल मीन्स हमारे अनुसार, प्रकृति के साथ सामंजस्य स्थापित करना, तालमेल बिठाना, कोऑर्डिनेशन बनाना, उद्देश्य प्राप्ति के लिए दृढ़ संकल्पित रहना या सूर्यास्त से पूर्व कार्यों का समापन करना। तो यहाँ आपका होगा उद्देश्य प्राप्ति के लिए संकल्पित रहना, दृढ़ निश्चय करना, निश्चित कर अपनी जीत, यही कविता संदेश देती है। अगला प्रश्न है हमारा आठ नंबर। निम्नलिखित कथन कारण को ध्यानपूर्वक पढ़िए, उसके बाद दिए गए विकल्पों में से कोई एक सही विकल्प चुनकर लिखिए। एक आठ आठ नंबर की बात है ये, ध्यानपूर्वक देखना। तुम जो साहस की मूर्ति हो, तुम जो धरती का सुख हो। कवि स्वयं को साहस की मूर्ति मानता है जो धरती के जीवों के लिए सुखद परिस्थितियां उत्पन्न करता है। तुम जो साहस की मूर्ति हो, तुम जो धरती का सुख हो। यहाँ पर कवि स्वयं को साहस की मूर्ति मानता है जो धरती के जीवों के लिए सुखद परिस्थितियां उत्पन्न कर सकता है। तो अब देखिए, कथन ए तथा कारण आर दोनों सही हैं तथा कारण कथन की सही व्याख्या करता है। मतलब क्या ये जो लिखा हुआ है इसकी व्याख्या ये सही है? ए तो यही कहता है। दूसरा है कथन ए गलत है लेकिन कारण सही है। तुम जो साहस की मूर्ति हो, तुम जो धरती का सुख हो, ये तो होगा नहीं। कथन ए तथा कारण दोनों गलत हैं। कथन ए सही है लेकिन कारण आर उसकी गलत व्याख्या करता है। क्या है, फिर से पढ़िए। तुम जो साहस की मूर्ति हो, तुम जो धरती का सुख हो। तो यहाँ पर कारण दिया है, कवि स्वयं को साहस की मूर्ति मानता है जो धरती के जीवों के लिए सुखद परिस्थितियां उत्पन्न कर सकता है। बिल्कुल कथन ए सही है लेकिन कारण ए उसकी गलत व्याख्या करता है, क्योंकि यहाँ पर कवि मनुष्य की ओर संकेत कर रहा है, जबकि इसकी क्या लिखा है, वहां लिख दिया कि स्वयं को साहस की मूर्ति मानता है। इसलिए कथन तो सही है लेकिन उसकी व्याख्या गलत है। ठीक है, अगला है कवि के संबंध में इनसे सही है कि, कवि के संबंध में इनमें से सही है कि, ये आपको पता है ना, आठ प्रश्न आठ नंबर, आठ प्रश्न आठ नंबर। कवि के संबंध में इनमें से सही है कि वह सत्य की खोज करता है, भावुक प्रवृत्ति का है, लघुता का जानकार है, अदम्य अदम्य साहस का धनी है। क्या लग रहा है आपको? बिल्कुल सही, अदम्य, अद्भुत, अदम्य साहस का धनी है। यस, आपके आठ नंबर हो गए हैं पक्के, वेरी वेल डन। इसी प्रकार से ध्यानपूर्वक हर एक प्रश्न को पढ़ना है। हम चलते हैं अगले प्रश्न पर, जो कि पांच प्रश्न है, एक एक नंबर के, पांच नंबर का। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए। राजप्पा नायडू ने एक प्रतिष्ठित समाचार पत्र के दफ्तर में अपना आवेदन दिया। प्रक्रिया पूर्ण होने के पश्चात उन्हें अलग डेस्क पर काम करने के लिए कहा गया। यह दर्शाता है कि वह निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर का सही विकल्प चुनना है। ठीक है, तो राजप्पा नायडू ने एक प्रतिष्ठित समाचार पत्र के दफ्तर में अपना आवेदन दिया। प्रक्रिया पूर्ण होने के पश्चात उन्हें अलग डेस्क पर काम करने के लिए कहा गया। यह दर्शाता है कि वह ब्लॉगर, साक्षात्कारकर्ता, इंटरव्यूअर, उप संपादक या फ्रीलांसर। तो यहां पर आ जाएगा उप संपादक अर्थात सब एडिटर। ठीक है, नेक्स्ट है विशेष लेखन की शब्दावली के उचित मिलान को दर्शाने वाले विकल्प का चयन कीजिए। क्या करना है? विशेष लेखन की शब्दावली के उचित मिलान को दर्शाने वाले विकल्प का चयन करना है। जैसे विशेष लेखन, पर्यावरण के आगे लिखा है रौंदा, व्यापार के आगे लिखा है सेंसेक्स, खेल के आगे लिखा है आर्द्रता या शेयर बाजार के लिखा है तेज जड़िए। तो यहां पर उत्तर हो जाएगा पहले का दूसरा, दूसरे का तीसरा, तीसरे का पहला। ठीक है, पहले का दूसरा, दूसरे का तीसरा, पहले का दूसरा, पर्यावरण, सेंसेक्स, सेक्स, और उसके बाद आ जाएगा तीसरे का तीसरा ही है, दूसरा क्या है आ, देखते हैं एक मिनट। दूसरे का है तीसरा, ठीक है, और तीसरे का पहला, दूसरे का तीसरा पहले, तीसरे का पहला। अब बचा है शेयर बाजार, तो तेजड़ी है, यही सही है क्या? हाँ, पहले का तीसरा, दूसरे का चौथा, ये वाला आपका सही जवाब होगा। अगला है, दिए गए कथनों में से अंशकालिक पत्रकार के लिए सही कथन का चयन कीजिए। कम समय में उल्टा पिरामिड शैली में समाचार लिखने की कला में सिद्धस्थ है। दिए गए कथनों में से अंशकालिक पत्रकार के लिए सही कथन का चयन करना है। कम समय में इन सब में से आपको यह बताना है कि सही कथन कौन सा है। कम समय में उल्टा पिरामिड शैली में समाचार लिखने की कला में सिद्धस्थ है। स्ट्रिंगर किसी समाचार संगठन के लिए एक निश्चित मानदेय पर काम करने वाला पत्रकार है। अंशकालिक पत्रकार किसी समाचार संगठन में काम करने वाला नियमित वेतन भोगी पत्रकार है। लोकतांत्रिक समाज में पहरेदार की भूमिका निभाता है, भ्रष्टाचार के विरोध के लिए कार्य करता है। तो ये वाला है आपका स्ट्रिंगर किसी समाचार संगठन के लिए एक निश्चित मानदेय पर काम करने वाला पत्रकार है, यही इसमें से सही है। अगला है ड्राई एंकर, वह होता है जो समाचार पत्र तक सूचना भिजवाता है, फ्लैशबैक न्यूज के लिए लेखन करता है, पहले प्रसारित न्यूज का पुनः प्रसारण करता है, या फिर चित्रों के बिना खबर के बारे में दर्शकों को सीधे सीधे बताता है। बात कर रहे हैं हम ड्राई एंकर, तो वो होता है यस, चित्रों के बिना खबर के बारे में दर्शकों को सीधे सीधे बताता है, कोई चित्रात्मक नहीं, बस खबर के माध्यम से वो दर्शकों को सीधा सीधा, इसलिए ड्राई एंकर। एंकर बाइट कौन देता है? न्यूज रीडर, एंकर, अपराधी या प्रत्यक्षदर्शी। तो यहां पर आ जाएगा यस, एंकर बाइट जो है वो प्रत्यक्षदर्शी देता है। याद रखते जाइएगा। निम्नलिखित काव्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के सही वाले उत्तर चुनना है। ये रहेंगे छह, जो कि एक एक नंबर के रहेंगे। निम्नलिखित काव्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर प्रश्नों के सही उत्तर वाले विकल्प चुनिए। भर जलद धरा को ज्यों अपार, भर जलद धरा को ज्यों अपार, वे ही सुख दुख में रहे न्यस्त। तेरे हित सदा समस्त व्यस्त, वह लता वहीं की जहां कली, तू खिली स्नेह से हिली पली, अंत भी उसी गोद में शरण ली, मूंदे दृग वह महामरण। मुझ भाग्यहीन की तू संबल, युग वर्ष बाद जब हुई विकल, दुख ही जीवन की कथा रही। क्या कहूं आज वो नहीं कही, हो इसी कर्म पर वज्रपात, यदि धर्म रहे न सदा मात। देखिए, भर जलद धरा को ज्यों अपार पंक्ति द्वारा प्रतिपादित किया गया है वैमनस्य, अनुभव, स्नेह या प्रकाश। तो यहाँ पर बात की गई है स्नेह की, आत्मीय स्नेह की बात की गई है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। कवि स्वयं को भाग्यहीन कहकर क्या सिद्ध करना चाहते हैं? कवि ने स्वयं को भाग्यहीन कहा है, इसके पीछे क्या कारण है? मन चाही प्रसिद्धि ना मिलना, इसलिए उन्होंने भाग्यहीन कहा है। सरोज की आर्थिक दशा, या फिर सरोज ही एकमात्र सहारा, या पारिवारिक सदस्यों से बिछोह। कवि ने स्वयं को भाग्यहीन कहा है क्योंकि पारिवारिक सदस्यों से उनका बिछोह, बिछोह मतलब बिछड़ना, ठीक है, हो गया था। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कवि सरोज को शकुंतला के समान मानते थे। पुत्री सरोज की मृत्यु असमय हो गई थी। सरोज की मृत्यु अपनी ससुराल में हुई थी। इन कथनों में से कौन या कौन से कथन सही हैं? केवल पहला सही है, दूसरा और तीसरा सही है, केवल तीसरा सही है, या दूसरा और तीसरा सही है? देखिए यहाँ पर साफ-साफ लिखा है कि केवल दूसरा, अर्थात पुत्री सरोज की मृत्यु असमय हो गई थी, जिससे कवि पूरी तरह से दुखी और व्यथित हो चुके थे। नेक्स्ट है, हो इसी कर्म पर वज्रपात के माध्यम से कवि क्या कहना चाहते हैं? कवि कहना चाहते हैं कि वह कष्टदायक जीवन के बाद धार्मिक बन रहे हैं, मस्तक पर वज्रपात सहने का साहस कर रहे हैं, समस्त जीवन दुख में ही व्यतीत करते रहे हैं, प्रतिकूलताओं के आगे आत्मसमर्पण कर रहे हैं। हो इसी कर्म पर वज्रपात, वज्र पता है ना आपको, इंद्रदेव का है अस्त्र, ठीक है, शस्त्र है, अस्त्र, अस्त्र मतलब जो फेंक कर चलाए जाते हैं, शस्त्र जो साथ में रख कर लड़े जाते हैं। तो वज्र एक ऐसा हथियार है या अस्त्र है, शस्त्र है, अस्त्र शस्त्र के अंतर्गत आता है, जो इंद्र का है, जो ऋषि दधीची की अस्थियों से निर्मित हुआ था। तो कवि ने हो इसी कर्म पर वज्रपात के माध्यम से क्या कहा है कि कष्टदायक जीवन के बाद धार्मिक बने रहें, मस्तक पर वज्रपात सहने का साहस कर रहे हैं, समस्त जीवन दुख में ही व्यतीत करते रहे हैं, या फिर प्रतिकूलताओं के आगे आत्मसमर्पण कर रहे हैं। तो यहाँ कवि ने बताया है कि प्रतिकूल, प्रतिकूल क्या होते हैं? अनुकूल, अनुकूल का अर्थ होता है हमारे, हम जैसी चाहते हैं वैसी स्थितियां, प्रतिकूल मतलब विपरीत परिस्थितियां। तो यहाँ पर हो इसी कर्म पर वज्रपात, अर्थात प्रतिकूलताओं के आगे आत्मसमर्पण कर रहे हैं कि जितनी भी प्रतिकूल परिस्थितियां आ रही हैं, अब भला मैं और क्या भी कर सकता हूं, इनका सामना ही कर लेता हूं, ठीक है।
आगे चलते हैं। दुख ही जीवन की कथा रही के माध्यम से प्रकट हो रही है क्या? शैशव अवस्था, वृद्धावस्था, वियोग अवस्था या विश्लेषणावस्था? दुख ही जीवन की कथा रही, इसके माध्यम से कवि ने शैशवावस्था मीन्स शिशु, बालपन की बात की है, बुढ़ापे की बात की है, बिछड़ने की बात की है या विश्लेषण करने की बात की है। तो यहां पर बात की है वियोग अवस्था। पुत्री का देहांत हो गया, अपने परिवार से उनका बिछोह हो गया, तो वियोग मतलब बिछड़ना, इसी अवस्था का कवि ने वर्णन किया था। क्या कहूं आज जो नहीं कही, पंक्ति के माध्यम से कवि की स्वाभाविक विशेषता बताने के लिए सूक्ति कही जा सकती है। क्या कहावत कह सकते हैं कवि की इस पंक्ति के माध्यम से कि क्या कहूं आज जो नहीं कही, पर उपदेश कुशल बहु तेरे, या फिर बिथा मन ही राखो गोए, या फिर मुझसे बुरा ना कोई, या मन के हारे हार है। क्या कहूं आज जो नहीं कही। I think बिथा मन ही राखो गोए, अपने अंदर की व्यथा को मन में ही रखो, किसी के आगे रोने से भी क्या हो जाएगा, क्योंकि किसी के सामने सिर्फ दुखड़े दुखड़े सुनाने से कोई हमारा साथ नहीं देता है। इवन वो हमसे फिर दूर भागने लगते हैं। सबको खिलता हुआ, मुस्कुराता हुआ या खुशहाल व्यक्ति ही पसंद होता है। एक दो बार हमारे दुखों को सुन लेंगे, लेकिन तीसरी तो चौथी बार कहेंगे यार चलो ये बस अपने दुखड़े रोने आ गया। तो मन की जो व्यथा है, मन के जो कष्ट है, मन में ही रखो, किसी के सामने रोने की आवश्यकता नहीं है और उनका सामना करो। अगला प्रश्न है, चलते हैं। यस, निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर दिए गए प्रश्नों के सही उत्तर वाले विकल्प चुनना है। गद्यांश, बालक के मुख पर विलक्षण रंगों का परिवर्तन हो रहा था। विलक्षण मतलब अनोखे। हृदय में कृत्रिम और स्वाभाविक भावों की लड़ाई की झलक आंखों में दिख रही थी। कुछ खास कर, खास कर <coughs> चलो मैं भी खांस लेती हूं, कुछ खास कर गला साफ कर <clears throat> नकली पर्दे के हट जाने पर स्वयं विस्मित होकर बालक ने धीरे से कहा, लड्डू। पिता और अध्यापक निराश हो गए। इतने समय तक मेरा श्वास घुट रहा था, अब मैंने सुख से सांस भरी। मतलब सुख की सांस लेना मतलब हाँ, चैन की सांस ली। उन सबसे, उन सब ने बालक की प्रवृत्तियों का गला घोंटने में कुछ उठा नहीं रखा था, पर बालक बच गया। उसके बचने की आशा है क्योंकि वह लड्डू की पुकार जीवित वृक्ष के हरे पत्तों का मधुर मरमर था। उसके मुंह से शब्द निकलना लड्डू, अर्थात यस ही इज अलाइव. मरे काठ की अलमारी की सिर दुखाने वाली खड़खड़ाहट नहीं।
बच्चे के मुख पर रंग बदल रहे थे। इस पंक्ति के आधार पर आकलन करने से ज्ञात होता है कि बच्चे में उठ रहे भाव सहृदयता, घबराहट, अंतर्द्वंद या रोमांचकता। बच्चे के मुख पर जो रंग, मतलब जैसे एकदम वो उस अवस्था में भी उसके चेहरे के भाव कभी अच्छे कभी बुरे, तो उसके पीछे क्या कारण था? उसके पीछे कारण था अंतर्द्वंद, उसके अंदर कॉन्फ्लिक्ट। द्वंद मीन्स अंग्रेजी में कॉन्फ्लिक्ट कहते हैं, वो चल रहा था उसके मन में, अंतर्द्वंद चल रहा था। नेक्स्ट है, गद्यांश के आधार पर कौन सा वाक्य सही है? ठीक है, प्रश्न को ध्यान से सुनना, पढ़ना, क्योंकि कभी-कभी आ जाता है कि गद्यांश के आधार पर कौन सा वाक्य सही नहीं है और हमको लगता है कौन सा वाक्य सही है, पूछा है हम सही टिक कराते हैं। तो यहां पर पूछा है कौन सा वाक्य सही है। काठ की अलमारी सदैव सिर दुखाती है, शिक्षा प्रणाली पर व्यंग किया गया है, बच्चों को पढ़ाना अत्यंत सहज कार्य है, या फिर वृक्ष के हरे पत्तों का संगीत मधुर होता है। शिक्षा प्रणाली पर व्यंग किया गया है, करारा व्यंग किया गया है शिक्षा प्रणाली पर। बालक द्वारा धीरे से लड्डू कहना दर्शाता है कि छोटी वस्तु भी, छोटी वस्तु भी पुरस्कार है। कृत्रिमता का लबादा, लबादा मतलब बाहरी जो आवरण है, कृत्रिमता मीन्स आर्टिफिशियल, ठीक है। कृत्रिमता का लबादा उतर गया है, कृत्रिमता का स्थायित्व संभव है, या लेखक का उद्देश्य पूरा हो गया है। बालक द्वारा धीरे से लड्डू कहना कृत्रिमता का लबादा उतर गया है, ठीक है। नेक्स्ट है, अब मैंने सुख की सांस भरी के माध्यम से कह सकते हैं कि वह अत्यंत जागरूक नागरिक है, बाल मनोविज्ञान से परिचित है, स्तर अनुसार शिक्षा के पक्षधर हैं या अपने सुख की कामना करते हैं। स्तर अनुसार शिक्षा के पक्षधर हैं। स्तर अनुसार मीन्स लेवल, लेवल के अकॉर्डिंग एजुकेशन होना चाहिए। प्रथम, द्वितीय या जिस तरह की, जैसे एलिमेंट्री एजुकेशन है या फिर प्राइमरी, फिर मिडिल, हाई एंड हायर, या जो भी जिस भी कहते हैं ना कि कोई कितना भी ज्ञानी व्यक्ति क्यों ना हो, उसका ज्ञान धरा का धरा रह जाएगा यदि वो सामने वाले व्यक्ति को समझा नहीं पाता है या उसी की तरह उसको समझकर समझाने का प्रयास नहीं करता है। ठीक है, अपने आप में ज्ञानी होना बड़ी बात नहीं है, बड़ी बात तो है कि उस ज्ञान को दूसरों तक पहुंचाना और पहुंचाना भी इतनी गहराई से कि सामने वाला भी समझ जाए। ठीक है, तो यहां पर स्तर अनुसार शिक्षा के पक्षधर है। गद्यांश हमें संदेश देता है, स्वाभाविक विकास हेतु सहज एवं आनंदपूर्ण वातावरण होना चाहिए।
स्वाभाविक विकास, ठीक है। रतन, रटंत प्रणाली या रोट लर्निंग, रटंत प्रणाली के कारण बच्चे की हृदय व्यथा चिंताजनक हो रही है। बालक में निडरता थी तभी अपनी लड्डू की इच्छा को प्रकट कर पाया है। अभिभावक एवं अध्यापकों को बालकों का चहुमुखी विकास करना चाहिए। चहुमुखी विकास का मतलब होता है ऑल राउंड डेवलपमेंट। ये नहीं कि सिर्फ एक ही एक उसमें ले जाएं कि सिर्फ अकेडमिक अकेडमिक अकेडमिक। अरे भाई, खेल कूदना भी जरूरी है, मनोरंजन भी जरूरी है, मौज मस्ती भी जरूरी है, तभी हम फ्रेश रहेंगे और जब फिट रहेंगे मानसिक रूप से, शारीरिक रूप से, तभी तो हम अच्छे से विद्या अर्जन कर पाएंगे। इसलिए चहु ओर विकास जरूरी है अपने आप को, चाहे वो परीक्षाओं के दिन हो, चाहे कुछ भी हो। ऐसा नहीं कि परीक्षा आ गई है अब तीन तीन चार चार बजे तक पढ़ रहे हैं पढ़ रहे हैं पढ़ रहे हैं, पता चला परीक्षाओं के दिनों में गर्मी का मौसम आ जाता है। हाँ, पंद्रह फरवरी से है और भी देखते हैं सीबीएसई क्या अनाउंस करती है, तो उतना गर्मी नहीं रहेगी। लेकिन अक्सर क्या होता है, रात रात भर पढ़ने के बाद कभी हो सकता है हमें लगे कि हम बस थोड़ी सी पलक झपका लें और पलक झपकते ही वो एक घंटा पूरा हो जाए। सो प्लीज अपने आप को बहुत ही इस तरह से रखना है कि सब अच्छे से करना, जो कार्य आप कर रहे हो बस उस पर फुल्ली फोकस्ड रहो, कार्य बहुत अच्छा होगा। जैसे अभी आप वीडियो देख रहे हो ना, तो अन्य कोई कार्य मत करना, अन्यथा होता क्या है, आधी छोड़ पूरी को धावे, आधी मिले ना पूरी पावे। ठीक है, चलते हैं आगे। यस, गद्यांश हमें संदेश देता है कि स्वाभाविक विकास हेतु सहज एवं आनंदपूर्ण वातावरण होना चाहिए। स्वाभाविक विकास तभी होता है जब आनंदपूर्ण वातावरण हो, या हमारे, ऐसा नहीं कि हमारे अनुकूल परिस्थितियां हों, हमें अपने अनुसार परिस्थितियों का निर्माण स्वयं करना होता है। अर्थात हमें परिस्थितियां जैसी हों उनके अनुसार स्वयं को ढालना भी होता है और परिस्थिति के अनुसार स्वयं भी ढलना होता है। क्लियर? नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथन कारण को ध्यानपूर्वक पढ़िए, उसके बाद दिए गए विकल्पों में से कोई एक सही विकल्प चुनकर लिखिए। लड्डू की पुकार जीवित वृक्ष के हरे पत्तों का मधुर मरमर था। बालक द्वारा लड्डू मांगा जाना वृक्ष के हरे पत्तों के समान इंगित करता है। कथन ए तथा कारण दोनों सही हैं और कथन ए की सही व्याख्या करता है। कथन ए गलत है लेकिन कारण सही है। कथन ए तथा कारण दोनों गलत हैं, या फिर कथन ए सही है लेकिन कारण आर उसकी गलत व्याख्या करता है। एक बार पुनः पढ़िए। लड्डू की पुकार जीवित वृक्ष के हरे पत्तों का मधुर मरमर था, आवाज थी हरे हरे पत्तों की। बालक द्वारा लड्डू मांगा जाना वृक्ष के हरे पत्तों के समान इंगित करता है। तो कथन तो सही है लेकिन उसकी व्याख्या गलत है, इसलिए घा। तो जब आप घा को सिर्फ ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप आंसर शीट में लिखाओ उत्तर घा अकेला आप लिख कर आ जाओ और आपका सही मिल जाएगा, नहीं, ऐसी भूल मत कीजिएगा। मैं बार बार आपसे कह रही हूं कि जो भी ऑप्शन आपका सही होगा वो पूरा कथन आपको आपकी आंसर शीट में लिखकर आना है, प्लीज।
याद रखिएगा, सिर्फ और सिर्फ का खा गा अकेले लिखकर मत आना। का सही है तो पूरा कथन भी लिखेंगे, खा सही है तो पूरा कथन भी लिखेंगे। समझ में आया? इस तरह से आपको पूरे अंक प्राप्त हो जाएंगे और इस तरह से आप बहुत अच्छे अंक प्राप्त करके परीक्षाओं में उत्तीर्ण हो जाओगे। क्लियर है? आगे चलते हैं। प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों के सही उत्तर वाले विकल्प चुनिए। ठीक है, ध्यान से पढ़िएगा क्योंकि जितने अच्छे से हम प्रश्न पढ़ेंगे उत्तर अच्छे से हम सिलेक्ट कर पाएंगे। बिस्कोहर की माटी पाठ के अनुसार निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पाठ में मनुष्य के संबंधों की मार्मिक पड़ताल निहित है। निहित मतलब क्या होता है? उसमें शामिल होना। जीवन की स्थितियां ऋतुओं के साथ बदलती हैं। प्रकृति के प्रकोप को ग्रामीण जीवन झेलता है, या फिर ग्रामीण जीवन में प्रकृति के प्रति अलगाव है। बताइए कौन सा लगता है आपको कि कौन सा सही हो सकता है? बिस्कोहर की माटी पाठ के अनुसार निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है आपको। तो अब हमें विचार करना है, तो इन कथनों में से कौन सा कथन सही है? क्या केवल पहला कथन सही है, दूसरा और तीसरा सही है, केवल चौथा सही है, या फिर पहला, दूसरा और तीसरा कथन सत्य है? तो पहला, दूसरा और तीसरा। पहला, दूसरा, रेड कर लेते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। पहला, दूसरा और चौथा। उन्होंने क्या कहा? पहला, दूसरा और तीसरा, पहला, दूसरा और तीसरा। ठीक है, देखिए अब ध्यान से पढ़िएगा। पाठ में मनुष्य के संबंधों की मार्मिक पड़ताल निहित है। जीवन की स्थितियां ऋतुओं के साथ ही बदलती हैं, जैसे ऋतुएं बदलती हैं ना, उसके अनुसार जीवन की परिस्थितियां भी बदल जाती हैं। प्रकृति के प्रकोप को ग्रामीण जीवन झेलता है। बिल्कुल सही लिखा है कवि ने, क्योंकि जब बारिश अधिक हो जाती है तब भी उनकी फसल को नुकसान होगा, यदि बारिश कम होगी तब भी उनकी फसल चली जाएगी, और ग्रामीण जीवन तो कृषि पर आधारित होता है। आगे है, विकास की औद्योगिक सभ्यता उजाड़ की अपसभ्यता बन गई है। इसका कारण है किसकी? विकास की औद्योगिक सभ्यता उजाड़ की अपसभ्यता बन गई है। विकास की औद्योगिक सभ्यता, सभ्यता किसे कहा था? कवि ने कहा था सभ्यता मीन्स भौतिक वस्तुओं का होना, बड़े बड़े घर, महल, ये सब भौतिक वस्तुओं का होना मतलब सभ्यता है। तो उसकी सभ्यता उजाड़ की अपसभ्यता बन गई है। इसका कारण क्या है? संपन्नता, प्रदूषण, नदियां या पठार। तो इसका मुख्य कारण है प्रदूषण। ठीक है, कि विकास के साथ साथ बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज का निर्माण हो रहा है, तो कहीं मशीन, ये वो केमिकल्स बहुत सारा, जिसके कारण प्रदूषण हो रहा है और अपसभ्यता बन गई है वही सभ्यता।
निम्नलिखित युग्मों पर विचार करना है। भर भंडा फूल, डोहडा सांप, कोइयां जलपुष्प, धामिन अनाज। तो आपको इन युग्मों में से कौन से सही सुमेलित हैं, मतलब ये जो है वो बिल्कुल सही, क्या भरभंडा फूल है, क्या ढोंढा सांप है, क्या कोई या जलपुष्प है, या धामिन अनाज है। तो इसमें से हमें देखना है कि दूसरा और तीसरा, दूसरा और तीसरा मतलब डोंडहा सांप और कोइया जलपुष्प, ये दोनों सही हैं। ठीक है। अभिलाषाओं की राख से तात्पर्य है, अभिलाषाओं की राख से तात्पर्य है जमा पूंजी का जल जाना, इच्छा की पूर्ति होना, आकांक्षा का अधूरा रह जाना या फिर चरित्र पर कलंक लगना। अभिलाषाओं की राख, अभिलाषाओं की राख अर्थात आकांक्षाओं का अधूरा रह जाना। राख, राख मतलब खाक, खाक मतलब कुछ नहीं, ठीक है। तो जो आकांक्षाएं हैं, अभिलाषा और आकांक्षाएं पर्यायवाची हैं, तो उसका अधूरा रह जाना ही राख से तात्पर्य है। कोई भी तालाब अकेला नहीं है, यह कथन दर्शाता है। राजा बहुत से तालाब बनवाते हैं, तालाब के पास गांव बस जाते हैं, इसमें कूड़ा कचरा डाल दिया जाता है, या फिर अनेक स्रोतों का जल मिल रहा है। तो यहाँ पर आ जाएगा अनेक स्रोतों का जल मिला होता है, कोई भी तालाब अकेला नहीं है। ठीक है, अनेक से जगह जगह से कहीं इसका पानी आ गया, कहीं इस नाले का पानी आ गया, तो इस नदी का पानी, मतलब बहुत सारा पानी आकर उनमें मिल जाता है, इसलिए कहा है कि कोई भी तालाब अकेला नहीं है। चलते हैं सातवें प्रश्न पर। निम्नलिखित दिए गए तीन शीर्षकों में से किसी एक शीर्षक पर लगभग 120 शब्दों में रचनात्मक लेख लिखिए। रचनात्मक लेख। गर्मी की पहली बारिश, जैसे ही मैंने अलमारी खोली, मैच खेलने का अवसर। ये क्या है आपको तीन शीर्षकों में से किसी एक शीर्षक पर रचनात्मक लेख लिखना है, वो भी 120 शब्दों में। अब रचनात्मक लेखन की विशेषता क्या है? नाम ही उसका है रचनात्मक लेखन, अर्थात इसमें बहुत ही अच्छे से हमें आ, लिखना होगा। लेख साफ स्वच्छ तो होगा ही, साथ ही साथ उसकी भाषा भी सुस्पष्ट होगी। आइए देखते हैं कि इसमें किस तरह से नंबर मिलेंगे। जो भूमिका, अर्थात भूमिका या प्रस्तावना, तो जो भूमिका रहती है उसके अंतर्गत प्रस्तावना आ जाता है, अर्थ आ जाता है, ठीक, उससे तात्पर्य आ जाता है। ये सब बातें होती हैं भूमिका के अंतर्गत। तो भूमिका आपका एक नंबर का रहेगा कि आप किस प्रकार से स्टार्ट करते हैं अपनी रचनात्मक लेखन। दूसरा है विषय वस्तु। जो भी टॉपिक आप सिलेक्ट करोगे, मान लीजिए गर्मी की पहली बारिश करते हो, या जैसे ही मैंने अलमारी खोली क्या हुआ, या फिर मैच खेलने का अवसर, तो जो भी आप विषय वस्तु अर्थात जो भी आप टॉपिक सिलेक्ट करोगे उसको आप किस तरह से प्रस्तावना से या भूमिका से कोरिलेट करते हुए चलोगे, उसकी तारतम्यता बनी रहनी चाहिए, फ्लुएंसी बनी रहनी चाहिए, कनेक्शन बना रहना चाहिए और प्रभावी दिखना चाहिए। ठीक है, तो ये है भाषा एक अंक, क्योंकि ये है आपका पांच अंक का। भाषा मतलब किस तरह के शब्दों का, बहुत अच्छे शब्दों का प्रयोग करना है, ना ही बड़े बड़े क्लिष्ट शब्दों का प्रयोग करना है कि मतलब हम कहीं भी कुछ भी उपयोग कर दें। फिर बहुत अच्छे से भाषा का प्रयोग करना है, अच्छे शब्दों का निर्माण कर कर अच्छे वाक्य निर्माण करना है जिससे कि आपका हो सके पूरे पांच। अगला प्रश्न है किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर लगभग साठ शब्दों में लिखिए। तीन तीन नंबर के ये प्रश्न है, आपके छह नंबर हो जाएंगे इसमें। तो दो प्रश्नों के उत्तर लिखना है साठ शब्दों में। कविता कोने में घात लगाए बैठी है, यह हमारे जीवन में किसी भी क्षण वसंत की तरह आ सकती है। इस कथन की सार्थकता सिद्ध कीजिए। कविता कोने में घात लगाए बैठी है, यह हमारे जीवन में किसी भी क्षण वसंत की तरह आ सकती है। ठीक है, तो कविता का जो कविता की जो तुलना है वो किससे की गई है? कविता की तुलना वसंत की तरह की गई है। और वसंत ऋतु तो क्या होती है? ऋतुओं का राजा या ऋतुराज कहा जाता है वसंत ऋतु को। तो कविता कोने में घात लगाए बैठी है, अर्थात किसी भी समय हमारे क्षण मतलब जीवन में वसंत की तरह आती है। तो वसंत तो सुंदरता, सौम्यता, सरसता, प्रकृति की जो सुंदरता, अनुपम छटा जब न्यारी होती है तब वसंत ऋतु आती है। तो कविता हमारी संवेदना के निकट, संपूर्ण सृष्टि से जुड़ने तथा उसे अपना बना लेने का बोध कविता व्यक्ति को भावुक कवि या सहृदय पाठक भी बनाती है। कविता में वो सब गुण होते हैं जो मनुष्य की भावनाओं तक पहुंचते हैं। जैसे जो भी कविता हो, चाहे वो कितनी ही पुरानी क्यों ना हो, कविता हमेशा हरी हरी ताजी ताजी रहती है। ये नहीं है कि बहुत पुरानी कविता थी तो अब तो वो पुरानी हो गई, आउटडेटेड हो गई, ऐसा नहीं होता। कविता की किसी भी तरह से जब रचना की जाती है कवियों के द्वारा तो उनकी जो हर समय, जैसे वसंत ऋतु ऐसा तो है ना कि एक बार आ गई और अब अब तो किसी वर्ष आने ही वाली नहीं है, ऋतुएं बदलती रहती हैं और वसंत आना जाना लगा रहता है। इसी प्रकार से कविता कभी भी पुरानी नहीं होती, कविता का कभी भी पतझड़ नहीं आता। ठीक है, रंगमंच को प्रतिरोध का सशक्त माध्यम कहना कहां तक उचित है? तीन कारणों का उल्लेख कीजिए। रंगमंच को प्रतिरोध का सशक्त माध्यम, रंगमंच क्या है? मंच पर प्रस्तुति देना। कहते हैं ना, जीवन एक रंगमंच के समान है, क्या पता कौन सा किरदार कब निभाना पड़ जाए, इसलिए अपने व्यवहार में शालीनता, मधुरता अवश्य लाएं। किससे हम किस तरह का व्यवहार करते हैं, यदि कभी उसी से हमारा ऐसा नाता या वास्ता पड़ जाए तब हम क्या करेंगे। इसलिए ये जो रंगमंच है, तो रंगमंच प्रतिरोध का सशक्त माध्यम, शाब्दिक अर्थ से व्यंजना की ओर ले जाने वाला, जो वास्तविकता है, मतलब जो रंगमंच मतलब पर्दे के पीछे या नाटक है, भाई कहते हैं अरे ये तो नाटक है, नाटक नहीं है, साहित्य ही समाज का दर्पण है। ये तो आपने सुना होगा ना, जो समाज में होता है वही साहित्य में दिखाया जाता है, ठीक है। नायक, प्रतिनायक एवं सूत्रधार द्वारा तनाव, उत्सुकता, रहस्य, रोमांच, उपसंहार की सशक्त संवाद द्वारा प्रस्तुति, प्रभावी प्रस्तुति द्वारा सामाजिक जागरूकता, ठीक है। तो यहाँ पर रंगमंच का प्रतिरोध सशक्त माध्यम कहना बिल्कुल यही उसमें आ जाएगा। अगला है कहानी के पात्रों का चरित्र चित्रण कथानक की आवश्यकता के अनुसार प्रभावशाली ढंग से कैसे प्रस्तुत किया जा सकता है। किन्हीं दो तरीकों का वर्णन देकर उदाहरण सहित उसको एक्सप्लेन करिए। मतलब कहानी के पात्रों का चरित्र चित्रण, कहानी के जो कैरेक्टर्स होंगे, जो पात्र, पात्र मतलब कैरेक्टर, ठीक है, चरित्र चित्रण मतलब उनकी जो भी एक्टिविटी होगी, उनका जो भी, जैसे मान लीजिए हम एक किरदार निभा रहे हैं जिसमें हम स्वतंत्रता सेनानियों की भूमिका में हैं, कोई सुभाष चंद्र बोस की में है तो कोई तात्या टोपे जी है, कोई रानी लक्ष्मीबाई जी है, कोई भी मतलब अलग अलग तरह के स्वतंत्रता सेनानी है। तो कहानी के पात्रों का चरित्र चित्रण कथानक की आवश्यकता के अनुसार प्रभावशाली ढंग से कैसे प्रस्तुत किया जा सकता है, प्रभावशाली ढंग से कैसे प्रस्तुत किया जा सकता है, पात्रों के गुणों का कहानीकार द्वारा बखान। सबसे पहले तो उसको सही से, क्योंकि ये प्रश्न किससे आ रहे हैं, कहानी कैसे लिखी जा सकती है, नाटक का क्या रूप है, कितने अंग और ये सब होते हैं, घटक होते हैं या ककार, ये सब हम इसमें जानेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर पात्रों के गुणों का कहानीकार द्वारा पहले तो बखान किया जाए कि आपका ये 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 रोल रहेगा, आपकी ये भूमिका रहेगी। जैसे डॉक्टर आलोक श्रीवास्तव शहर के जाने माने डॉक्टर हैं, लगभग 20 शब्द वर्षों से वे मरीजों के लिए भगवान बने हुए हैं। पात्रों के कार्यों द्वारा जिससे गुण स्वतः ही उभर कर सामने आए, जैसे सड़क पर पड़े खून से लथपथ विनोद को देखते ही डॉक्टर आलोक श्रीवास्तव उसे अपनी कार में लेकर अस्पताल पहुंचे और तुरंत उसका इलाज शुरू कर दिया। जो भी पात्र दिया है, अब जैसे डॉक्टर को भगवान कहते हैं ना, दूसरे भगवान है या सेकंड गॉड है, तो ऐसा ही नहीं कहा जाता, ये वास्तव है।
कहीं ऐसी महामारी और ऐसा प्रकोप आ जाता है कि हमें सच में लगता है कि ये तो वास्तव में भगवान का रूप है, देवता का अवतार है, ठीक है। तो अब उनको किस तरह से कि ये एकदम क्लियर हो जाए कि हाँ डॉक्टर आलोक श्रीवास्तव शहर के जाने माने डॉक्टर तो हैं, लेकिन उसके साथ ही वे मरीजों के लिए भगवान बने हुए हैं। तो अब भगवान बने हुए तो हम किस तरह से उनको कैरेक्टर देंगे या रोल देंगे या भूमिका देंगे ताकि जो लोगों का भरोसा है कि वे तो भगवान बने, वो क्यों बने हैं उनके लिए भगवान? क्योंकि जब भी कभी वो मरीजों को देखते हैं तो इस तरह से सड़क पर पड़े खून से लथपथ विनोद को देखते ही डॉक्टर आलोक श्रीवास्तव उसे अपनी कार में लेकर अस्पताल पहुंचे और तुरंत उसका इलाज शुरू कर दिया। ठीक है, समझ में आया? तो इसलिए लोग भगवान कहते हैं। किसी पात्र द्वारा अन्य पात्र का चरित्र चित्रण अपने संवाद के माध्यम से करना। जैसे विनोद अपने परिवार के सदस्यों को डॉक्टर आलोक श्रीवास्तव के बारे में बता रहा है। विनोद, माँ मैं तो बहुत बुरी हालत में सड़क पर पड़ा कराह रहा था, डॉक्टर साहब मुझे अस्पताल लाए और मेरा इलाज किया, डॉक्टर साहब सचमुच देवता है। तो ये जो रहता है ना, बहुत ही अच्छे से चरित्र चित्रण जब किया जाता है, कहानी के पात्रों का चरित्र चित्रण जब का कथानक की आवश्यकता अनुसार किया जाता है तो वो नाटक वास्तविकता में बदल जाता है और वो नाटक सीधे हृदय तक पहुंचता है। और वो कहानी जो आप लेख लिख रहे हैं वो जो चेकर होंगे उनके भी सीधे कहेंगे क्या बात है, पूरे नंबर आपको मिल जाएंगे। नवा प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लगभग साठ शब्दों में दीजिए। तीन नंबर के दो प्रश्न, ठीक है, तीन नंबर के प्रश्नों को आपको साठ शब्दों में उत्तर लिखना है। साठ शब्द मतलब आपकी, मान लीजिए ये है आपकी आंसर बुक जो आपको परीक्षाओं में दी जाती है, ये मार्जिन दिया है। अब साठ शब्द का मतलब मान लीजिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह लाइन लेकर चलो। छह लाइन के अंतर्गत ना तो आप बहुत छोटे छोटे अक्षर मत लिखना, ना ही बहुत बड़े बड़े शब्द लिखना, और कभी भी ऐसा मत करना कि यहाँ से भी मार्जिन खींच दिया और बीच में हम लिखे जा रहे हैं। बीच में लिखने से क्या होगा? कुछ नहीं होगा। ऐसा ये कदापि मत सोचिएगा कि सप्लीमेंट्री रीडर लेने से वो हमारे नंबर ज़्यादा मिल जाएंगे, नहीं, ऐसा नहीं है। बहुत से स्टूडेंट्स को मैंने ही देखा है कि इधर तो मार्जिन होता ही और इधर से भी और मार्जिन कर दिया और इतना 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 लिखे जा रहे हैं, फिर supplementary supplementary, no, not needed. यदि आप बहुत अच्छे से सब कुछ लिख रहे हैं तो आपको विषय वस्तु के अनुसार नंबर जरूर मिलेंगे, ना कि सप्लीमेंट्री अधिक लेने से। समझ में आया? ये भूल बिल्कुल आप मत करिएगा।
तो अधिकांश समाचार एक विशेष शैली में लिखे जाते हैं, इसका कारण बताते हुए शैली का विस्तृत परिचय दीजिए। क्या है? अधिकांश समाचार एक विशेष शैली में लिखे जाते हैं। विशेष शैली क्या है उसका हमें जिक्र करना होगा, इसका कारण बताना होगा और शैली का विस्तृत परिचय भी देना है। तो ध्यानपूर्वक इसको देखिएगा कौन कौन सी शैली है। जैसे उल्टा पिरामिड शैली, पिरामिड अक्सर कैसे ऐसे हम देखते हैं, लेकिन उल्टा पिरामिड मतलब इस तरह। तो पहले मुख्य बातों को शामिल किया जाएगा, फिर उसके बाद फिर फिर धीरे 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 सबसे एंड में वो बात आएगी जो ज्यादा आवश्यक नहीं है, इसलिए इसको उल्टा पिरामिड शैली कहते हैं। ठीक है, तो अभिव्यक्ति और माध्यम में जो भी आपके टॉपिक्स हैं परीक्षा में शामिल, उन पर बहुत ध्यान से आपको देखना है, लिखना है और बहुत अच्छे अंक प्राप्त करना है। आइए और पढ़ते हैं। समझ में आया ना कि पहले मुख्य फिर ऐसे ऐसे करते, तो उल्टा पिरामिड शैली, क्योंकि इसमें सबसे महत्वपूर्ण तथ्य या सूचना यानी क्लाइमैक्स पिरामिड के सबसे निचले भाग में ना होकर ऊपर होता है। इस शैली का प्रयोग 19वीं सदी के मध्य में शुरू हो गया था। इसका विकास अमेरिका के गृह युद्ध के बाद हुआ। धीरे धीरे इस शैली का विकास हुआ और यह समाचार लेखन की मानक शैली बन गई। आपसे पूछा जा सकता है कि मानक शैली क्या है या कौन सी लेखन शैली मानक शैली के अंतर्गत आती है, तो बिल्कुल आप लिखिएगा उल्टा पिरामिड शैली। जैसे अभी तो ये इसमें आया है, लेकिन हो सकता है वस्तुनिष्ठ प्रश्न में कुछ इस तरह का प्रश्न भी आ जाए, तो ध्यान रखना। अच्छे फीचर की किन्हीं तीन विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। फीचर में लेखक के पास अपनी राय और अपनी भावनाएं जाहिर करने का अवसर रहता है। ठीक है, फीचर में जो भी लेखक है उसको अपनी भावनाएं अपनी तरह से, अपनी जो राय रहती है उसको अपने तरीके से लिखने का पूर्ण स्वतंत्रता रहती है। कोई एक फॉर्मूला नहीं, काफी हद तक कथात्मक शैली, मतलब एक ही फॉर्मूला नहीं है कि बस इसी पर आपको लिखना है, अपने तरीके से वो कथात्मक शैली में लिखी जा सकती है। भाषा सरल होना चाहिए, क्योंकि जब तो पाठक को समझ में आएगा और वो अपने भावों से उस रचना तक जुड़ पाएगा। भाषा सरल होगी, रूपात्मक होगी, आकर्षक होगी और मन को छूने वाली होगी। अन्यथा कोई पढ़ेगा क्यों, सिर्फ सुन लेगा या देख लेगा। समझ में आया? तो श्रव्य और दृश्य माध्यम में यही अंतर है कि जो समाचार पत्र हैं या फीचर लेखक लेखन है उनमें क्यों इंटरेस्ट आएगा, जब उनकी भाषा बहुत अच्छी होगी तब जाकर ये विशेषताएं होंगी फीचर लेखन की। प्रश्न है दसवां, निम्नलिखित तीन प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर लगभग 40 शब्दों में लिखना है। मैंने देखा एक बूंद कविता का प्रतिपाद्य लिखिए। मैंने देखा एक बूंद, ठीक, कविता का प्रतिपाद्य लिखना है। तो बूंद की क्षण भंगुरता की व्याख्या, क्षण भंगुरता समझते हो ना, पल में नष्ट हो जाना, मतलब हम, हमारा जो जीवन है उसकी भी कोई गारंटी नहीं है कि आज है कल है या नहीं, क्षण भंगुर है जीवन। तो उसी तरह से जो कविता है, मैंने देखा एक बूंद, तो बूंद की क्षण भंगुरता की व्याख्या की है कवि ने कि सुबह मतलब सूर्योदय होने से पहले जो ओस की बूंदें रहती हैं वो पूरे तरफ ऐसा लगता है जैसे हीरे या मोती चमक रहे हो, लेकिन सूरज की किरण आते ही वो ओस की बूंद गायब। मतलब किसी के आने से कोई चला जाता है, किसी के चले जाने के बाद कोई आ जाता है, कोई किसी का नहीं है। ये प्रकृति जो है वो अपने अनुरूप अपना कार्य चक्र चलाती रहती है। क्षण भर के लिए ढलते सूरज से रंग जाना, समुद्र से अलग अस्तित्व, नश्वरता के दाग से, नष्ट होने के बोध से मुक्ति का एहसास। ठीक है, कवि द्वारा जीवन में श्रम के महत्व को प्रतिपादित किया गया है कि श्रम या परिश्रम, उसका महत्व कितना है जीवन में, ये जानना है। अब करना है आशय स्पष्ट। आशय का अर्थ होता है, जैसे लिखा आ सकता है कि तात्पर्य और जो अर्थ या फिर अभिप्राय। ठीक है, ये शब्द यदि आ जाते हैं तो इनमें आपको लिखना होता है उन पंक्तियों का अर्थ। लेकिन अब आशय स्पष्ट करना है तो हमें बहुत सुंदर तरीके से कवि घनानंद द्वारा रचित ये पंक्तियां हैं। अधर लगे हैं आनी करी के पायन प्राण, पयान प्राण, चाहत चलन ये संदेशों ले सुजान को। मतलब अधर लगे हैं आनी करी के पयान प्राण, चाहत चलन ये संदेशों ले सुजान को। क्या कहना चाहते हैं कवि? तो कवि घनानंद की वियोग अवस्था का मार्मिक वर्णन। कवि घनानंद की वियोग अवस्था, वियोग अवस्था समझते हो, बिछड़ने वाले, रस अर्थात प्रेम, और रस के दो भेद होते हैं, संयोग रस मतलब मिलना, वियोग रस मतलब बिछड़ना। ठीक है, तो उन्होंने इस कविता के माध्यम से अपनी वियोग अवस्था का मार्मिक चित्रण किया है, मार्मिक वर्णन किया है, जो मन को छू लेने वाला। अपनी प्रेयसी, अपनी प्रेयसी सुजान की प्रतीक्षा में बेसब्र प्रतीक्षा करते करते मरणासन्न दशा आ गई। प्रेयसी थी जो उनकी प्रेयसी मतलब होता है प्रेमिका। कवि अपनी प्रेयसी सुजान, ठीक है, उसकी प्रतीक्षा में बेसब्र थे, मतलब बहुत प्रतीक्षा करते करते जैसे कि वो आएगी, शायद आंगन में आएगी, उसकी याद करते थे। जब वर्षा ऋतु होती है, बरसात होता है, तो ऐसा लगता है जैसे कि सुजान आ गई हो। बहुत अच्छे से उन्होंने वर्णन किया है। प्रतीक्षा करते करते मरणासन्न दशा कि आएगी आएगी, लेकिन नहीं आई संभवतः, और ऐसा लगा कि जैसे अब तो उनकी मरने की ही अवस्था आ गई है। प्राण अटके हुए क्योंकि वे सुजान का संदेशा लेकर ही निकलना चाहते थे।
वो जानना चाहते थे कि उसके मन की दशा क्या है, उसके मन में क्या है, तो प्राण अटके हुए हैं। अवस्था कैसी है? मरणासन, एकदम मरने की ही स्थिति है, लेकिन उनके प्राण अटके हुए हैं क्योंकि वे सुजान का संदेशा लेकर ही निकलना चाहते हैं। तो कभी बारिश जो होती है उससे पूछते हैं कि क्या संदेशा लेकर आए हो, ठीक है। तो इस तरह से उन्होंने अधर लगे हैं आनी कर के पयान प्राण, चाहत चलन ये संदेशो ले सुजान को, ठीक। अगला है तोड़ो कविता नवसृजन की प्रेरणा है। कविता का टॉपिक है तोड़ो, और जिसका क्या है, कौन, इससे प्रेरणा क्या मिलती है? नवसृजन, नया, नई रचना, सृजन मतलब क्रिएशन, ठीक है। तो तोड़ो कविता नवसृजन की प्रेरणा है। कथन के आलोक में अपने विचार प्रकट कीजिए कि क्या कहना चाहते हैं। तोड़ो कविता के माध्यम से नवसृजन किस तरह से बताया है। उत्तर है, कवि विध्वंसकारी भूमिका में ना होकर सृजन के लिए उपयुक्त भूमि तैयार करने की प्रेरणा देना। कि देखो, जो प्रकृति है, जो जिसका जन्म हुआ है उसकी मृत्यु अटल है, जो आया है उसको जाना है, मतलब जीवन एक सा नहीं है। धूप छांव, दिन रात, सुख दुख, हंसना रोना, सब एक साथ अपने साथ जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो विध्वंस भी है, मतलब जहां सृजन है वहां नाश भी है। लेकिन अब जहां, अब हमें पता है, सबको पता है कि हाँ हमारी मृत्यु निश्चित है, तो इस मृत्यु के भय से क्या हम कार्य करना छोड़ देंगे? कभी नहीं। हम हमेशा सकारात्मक सोच के साथ सृजन की ओर बढ़ेंगे, नए नए क्रिएशन की ओर बढ़ेंगे। कभी विध्वंसकारी भूमिका में ना होकर सृजन अर्थात रचना, रचना मतलब क्रिएशन, ठीक, के लिए उपयुक्त भूमिका तैयार करने की प्रेरणा देते हैं। चट्टानों और ऊसर भूमि को तोड़ने की बात ताकि सृजन प्रक्रिया शुरू की जा सके। अब मुश्किल है, चट्टान और ऊसर, ऊसर भूमि मतलब बंजर, ऊसर का मतलब होता है बंजर, ठीक। चट्टानों और ऊसर भूमि को तोड़ने की बात ताकि सृजन प्रक्रिया शुरू की जा सके। प्रकृति ने मानव, प्रकृति से मानव मन की तुलना करके नया आयाम, मन में समाई ऊब और खीज को तोड़ना आवश्यक, ये सब उन्होंने इस कविता में बताया है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसी एक काव्यांश की सप्रसंग व्याख्या कीजिए। छह नंबर का है ये। निम्नलिखित में से किसी एक, मतलब दो काव्यांश है जिसमें से आपको एक काव्यांश की सप्रसंग व्याख्या, सप्रसंग मतलब, सप्रसंग का मतलब होता है प्रसंग सहित, अर्थात हमें करना है उसमें हमें सब कुछ लिखना होगा। सबसे पहले हमें संदर्भ लिखना होता है कि कौन सी पाठ्य पुस्तक से ली गई है। प्रसंग के अंतर्गत हमें ये लिखना है कि किस समय की बात की गई है। व्याख्या या फिर भावार्थ हम जब लिखेंगे, या तो व्याख्या या भावार्थ, ठीक है। इसके अंतर्गत हमें पंक्तियों में निहित अर्थ को स्पष्ट करना होगा। इसमें हम क्या लिखते हैं? पाठ्य पुस्तक का नाम, ठीक, पाठ्य पुस्तक कौन सी पाठ्य पुस्तक से ली गई है, प्रसंग में कब का वर्णन किया गया है, समय मतलब कौन से समय का वर्णन किया है और इसकी क्या व्याख्या है, तो सप्रसंग व्याख्या करना है। लघु सुरधनु से पंख पसारे, शीतल मलय समीर सहारे, उड़ते खग जिस ओर मुंह किए, समझ नीड़ निज प्यारा, बरसाती आंखों के बादल बनते जहां भरे करुणा जल, लहरें टकराती अनंत की, पाकर जहां किनारा, हेम कुंभ ले उषा सवेरे, भरती ढुलकाती सुख मेरे, मदिर ऊंगते रहते जब जग कर रजनी भर तारा। ठीक, आइए देखते हैं आगे। या फिर दोनों में से अथवा, अथवा का अर्थ क्या होता है आपको पता है ना, या तो या, जैसे अंग्रेजी में और लिखा होता है, या तो आपको वो करना है या फिर ये करना है। मही सकल अनरथ कर मूला, सो सुनि समुझी सहिज सब सूला। चौपाइयां हैं ये। सुनि बन गबन कीन रघुनाथा, करी मुहि मेष लखन सियनाथा। जैसे पढ़ा जा सकता है इनको। मही सकल अनरथ कर मूला, मही सकल अनरथ कर मूला, सो सुनि समुझि सही सब सूला, सुनि बन गवन कीन रघुनाथा, करी मुनि वेश लखन सिय साथा। बिन पाहिन पायो देहि पाए, शंकर साखी रहे यह धाये, बहुरी निहारी निषाद सनेहु, कुल से कुठन उर भय न बेहु। अब सब आखन देखे ही भाई, जियत जीव जड़ सबई सहाई। जिनहि निरखी मग सांपन बीछी, तजहि विषम विष तापस लीछी। यहाँ पर ये रामायण से ली गई है और इनमें क्या बताया गया है, तो जो भी हम प्रसंग करेंगे सबसे पहले हमारा जो प्रसंग रहेगा जिसमें संदर्भ भी शामिल होगा वो दो अंक का होगा, व्याख्या दो अंक की होगी और विशेष कि इस कविता में कौन से रसों का प्रयोग किया गया है, इसका काव्य सौंदर्य क्या है, किन के प्रयोग से। जैसे अब देखो मैं बता दूं आपको, ठीक है, कि विशेष के, के अंतर्गत क्या आएगा, श्री राम की मनोदशा का वर्णन किया गया है, है ना, या फिर ये चौपाइयाँ जो हैं रामचरितमानस से ली गई हैं, जो भी उसकी विशेषता बतानी है, करुण रस का या विरह, जो अभी मैंने बताया ना वियोग रस, उस तरह से वर्णन किया गया है। अगला है, निम्नलिखित तीन प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर लगभग 40 शब्दों में दीजिए। दो प्रश्नों के लगभग 40 शब्दों में। उसके पैर गांव की ओर बढ़ ही नहीं रहे थे। इसी पगडंडी से बड़ी बहरिया अपने मैके लौट आवेगी, गांव छोड़कर चली जावेगी, फिर कभी नहीं आवेगी। लेखक संवदिया और बड़ी बहुरिया के माध्यम से समाज के एक बड़े वर्ग का वर्णन करते प्रतीत हो रहे हैं। इसे स्पष्ट करते हुए वर्तमान परिप्रेक्ष्य के साथ संबंध स्थापित कीजिए। ठीक है कि उसके पैर गांव की ओर बढ़ ही नहीं रहे थे, इस, इसी पगडंडी से बड़ी बहरिया अपने मैके लौट आवेगी, गांव छोड़कर चली जावेगी, फिर कभी नहीं आवेगी। लेखक संवदिया और बड़ी बहुरिया के माध्यम से समाज के एक बड़े वर्ग का वर्णन करते हुए प्रतीत हो रहे हैं। तो इसे स्पष्ट करते हुए वर्तमान परिप्रेक्ष्य के साथ संबंध स्थापित करना है कि वर्तमान क्या इसी तरह से है, आज की स्थिति इसी से है। जैसे बड़ी बहुरिया के कष्टों से हरगोविंद अत्यंत दुखी। बड़ी बहुरिया मीन्स बहू, हरगोविंद, उसके जो बड़ी बहुरिया है उसके कष्टों से हरगोविंद अत्यंत दुखी है, उसके मन को पीड़ा पहुंच रही है। लक्ष्मी जैसी बहुरिया के गांव छोड़कर चले जाने की बात सोचकर व्याकुल की ऐसा क्यों हुआ, क्यों चली गई वो लक्ष्मी जैसी। संवदिया और बड़ी बहुरिया के माध्यम से समाज के बड़े वर्ग के साथ संबंध, वर्तमान में बुजुर्गों और असहाय लोगों के प्रति कर्तव्य बोध का अभाव, संवदिया जैसी संवेदना आवश्यक कि ऐसा क्यों है। जब तक बच्चों को माता-पिता की आवश्यकता होती है, बच्चों के बिना कहे माता-पिता उनका लालन पालन भरण पोषण सारी उनकी इच्छाओं की पूर्ति अपने आप करते हैं। लेकिन जब बुजुर्गों को बच्चों की आवश्यकता होती है, बच्चे क्यों उनसे दूर चले जाते हैं और उनको मतलब कष्ट पहुंचाते हैं, क्यों ऐसा होता है? चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। भीड़ लड़के ने दिल्ली में भी देखी थी, बल्कि रोज देखता था, लेकिन इस भीड़ का अंदाजा निराला था। पंक्ति के माध्यम से भीड़ की तुलनात्मक विवेचना कीजिए। दिल्ली की भीड़ लोगों के दफ्तर आने जाने, बाजार से सामान खरीदने की भीड़, सभी के उद्देश्य अलग अलग। हर की पौड़ी की भीड़ में एक सूत्रता, क्षेत्र व जाति की असमानता के बाद भी समान उद्देश्य, जीवन के कल्याण की कामना, धार्मिक आस्था का भाव। समझना है कि दो नंबर के जो प्रश्न रहेंगे उनमें हमें तीन चार पंक्तियों में कहानी जो हमने पढ़ी है, कविता जो हमने पढ़ी है, उसके आधार पर हमें अपने शब्दों में तो उत्तर लिखना है, लेकिन अपने शब्दों का अर्थ हम ये कतई नहीं मानना आप लोग प्लीज कि आप अपनी बोलचाल की शब्दों के शब्दों को वहाँ पर लेखन में शामिल कर दो, क्योंकि लिखित भाषा और बोलचाल की भाषा में काफ़ी अंतर होता है। आप यहाँ पर हर एक प्रश्न के उत्तर को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, समझ रहे हैं कि कितने अच्छे शब्दों का निर्माण किया गया है, कितने अच्छे शब्दों से वाक्य का निर्माण किया गया है। ठीक है, तो हम अच्छे शब्दों का निर्माण कब कर पाते हैं? जब अधिक से अधिक पठन या रीडिंग करते हैं। रीडिंग करेंगे तो नए नए शब्द हमारे मस्तिष्क में आएंगे और जब परीक्षा हम देंगे तो उस समय वो मस्तिष्क में शब्द रहेंगे और हम लिखते जाएंगे। अचानक से कुछ भी नहीं होता है प्रिय विद्यार्थियों, इसको आप समझ लेना, सुन लेना अच्छे से। शेर के मुंह में जानवरों का घुसना विसंगति को प्रतिपादित करता है, स्पष्ट कीजिए। शेर के मुंह में जानवरों का घुसना विसंगति को प्रकाश, अब क्यों? शेर व्यवस्था का प्रतीक जिसके द्वारा आम जनता का संचालन। शेर है व्यवस्था, मतलब जो भी व्यवस्था है, जो मैनेजमेंट है, उसका प्रतीक है, जिसके द्वारा आम जनता का संचालन। नौकरी का आकर्षण लेकिन केवल दिखावा, उसके मुंह में जाने वाला वापस नहीं आता, अस्तित्व समाप्त हो जाता है। अर्थात शेर के मुंह में जानवरों का घुसना विसंगति को। कभी कभी प्रलोभन दे दिए जाते हैं, लालच दे दिए जाते हैं कि ये कार्य, ये पद आपको दे दिया जाएगा, बस यहाँ पर आ जाइए, इतना आप मिलिए, ये कार्य आपको दिया जाएगा। हम भोली भाली जनता या भोले भाले लोग जो सिर्फ और सिर्फ एक उद्देश्य को लेकर चल रहे हैं कि मुझे जॉब चाहिए, और वो उनकी बातों में आ जाते हैं और पता चलता है कि उसके मुंह में जाने वाला वापस ही नहीं आता। कुछ ऐसी विसंगति, कुसंगति भी कह सकते हैं इसको। इसके कारण अच्छा खासा व्यक्ति भी ऐसी आदतों का शिकार हो जाता है जिनसे वो दूर दूर तक कभी उसके ना तो कुल में कोई था। इसलिए हमें किसी पर भी भरोसा करने से पहले उसकी छानबीन करना आवश्यक है। जहां भी आप आगे कदम बढ़ा रहे हैं उसमें अपने माता-पिता की राय अवश्य लें, क्योंकि ये जो है, क्योंकि हमें तो जॉब चाहिए, जॉब चाहिए तो क्या है, हम किस पर भरोसा कर रहे हैं, पहले उसके बारे में छानबीन कर लें। अपने माता-पिता को ज़रूर खबर दे दें कि मैं वहाँ जाना चाहता हूँ या ये एक ऐसा व्यक्ति है, क्योंकि माता-पिता या हमारे जो बड़े अपने हैं वो अनुभवी हैं, उन्होंने जीवन को देखा है, तो हम ये कदापि ना समझें। कभी-कभी स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि अरे उन वो इतना पढ़े लिखे नहीं है ना, हम लोग ज़्यादा पढ़े लिखे हैं। मेरे प्रिय विद्यार्थियों, सिर्फ और सिर्फ किताबी ज्ञान ही जीवन में पर्याप्त नहीं होता। वास्तविक जो जीवन है वो किताबी ज्ञान से काफ़ी अलग होता है। और ये जो कहते हैं ना प्रैक्टिकल नॉलेज, या जीवन की जो वास्तविकता है वो अनुभव से प्राप्त होती है। अकेले किताबी ज्ञान से कोई भी कोई भी व्यक्ति जीवन में, समाज में बहुत अच्छे से अपने आप को नहीं रख सकता जब तक कि उसको जीवन जीने की कला का अनुभव ना हो। इसलिए जो अनुभवी हैं, जो आपके अपने हैं, उनकी राय और सलाह अवश्य लीजिएगा, क्योंकि आप बारहवीं में हैं, इसके बाद आप कॉलेज में जाएंगे, उसके बाद आप जॉब अपॉर्चुनिटीज आएंगी आपके पास, तो कहीं भी जाकर मत जाना। ये मत सोचना कि मुझे तो बस पैसे कमाना है, मुझे तो बस पैसे कमाना है, मुझे जॉब चाहिए चाहे कुछ भी हो जाए। नहीं, चाहे कुछ भी हो जाए, ये वाला थॉट जो है ना वो माइंड में मत लाना। जॉब चाहिए ना, सबसे पहले हम फोकस्ड रहेंगे अपने कर्म पर। कर्म पर फोकस रहेंगे तो जरूर हम अपने लक्ष्य तक भी पहुंच पाएंगे। तो नौकरी का आकर्षण लेकिन केवल दिखावा, ऐसा होता है, उसके मुंह में जाने वाला कोई वापस नहीं आता, ठीक है, बल्कि उसका अस्तित्व जो वो था वो अस्तित्व चला जाता है और विसंगति या कुसंगति में मजबूरी में घिर जाता है और फिर वहां से वापस आना तो असंभव हो जाता है। ठीक, प्रश्न है तेरह, निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर सप्रसंग व्याख्या कीजिए। विकास का यह उजला पहलू अपने पीछे कितने व्यापक पैमाने पर विनाश का अंधेरा ले आया है। विकास हुआ है लेकिन विनाश का अंधेरा लेकर आया है। हम उसका छोटा सा जायजा लेने दिल्ली में स्थित लोकायन संधि की ओर से सिंगरौली गए थे। सिंगरौली जाने से पहले मेरे मन में इस तरह का कोई सुखद भ्रम नहीं था कि औद्योगिकीकरण का चक्का, औद्योगिकरण इंडस्ट्रियलाइजेशन का जो स्वतंत्रता के बाद चला गया उसे रोका जा सकता है। शायद 35 वर्ष पहले हम कोई दूसरा विकल्प चुन सकते थे जिसमें मानव सुख की कसौटी भौतिक लिप्सा, लिप्सा मतलब होता है लालच, ठीक है, और भौतिक लिप्सा के कारण ही व्यक्ति जो है वो सब अपनी मानव मूल्यों को भूलता जा रहा है। भौतिक लिप्सा ना होकर जीवन की जरूरतों द्वारा निर्धारित होती। पश्चिम जिस विकल्प को खो चुका था, भारत में उसकी संभावनाएं खुली थी, क्योंकि अपनी समस्त कोशिशों के बावजूद अंग्रेजी राज हिंदुस्तान को संपूर्ण रूप से अपनी सांस्कृतिक कॉलोनी बनाने में असफल रहा था। तो सिर्फ ये जो औद्योगिकीकरण है या इंडस्ट्रियलाइजेशन है, जिसमें कई लोगों के, कहते हैं ना, कई मजदूरों के हाथ कट गए। हाथ कट गए मतलब जो मजदूरों द्वारा काम किया जाता था अब सारा का सारा काम मशीन्स द्वारा हो जाता है। लोगों के रोजगार छिन गए हैं। एक तरफ विकास हो रहा है लेकिन दूसरी तरफ <coughs> सॉरी दूसरी तरफ लोगों के जो इनकम का साधन था हैंडीक्राफ्ट, आपको पता है ना हाथ से कितने सारे काम होते थे, लेकिन अब मशीन्स के द्वारा चुटकियों में सारे काम हो जाते हैं और बेचारे वो उतना भी धन अर्जन नहीं कर पाते हैं जितना कि वो जीवन यापन कर सके। इसलिए लिखा है कि विकास का यह उजला पहलू अपने पीछे कितने व्यापक पैमाने विनाश का अंधेरा लेकर आया था। ठीक, बिल्कुल प्रसंग दो अंक का है कि कौन से समय का वर्णन किया गया है, लेखक ने क्या कहने का प्रयास किया है, ये सब कुछ हमें लिखना पड़ेगा कि मतलब ये आपको पता होना चाहिए कि जो पंक्तियां दी हैं या पाठ का जो प्रसंग दिया है या पाठ का जो गद्यांश दिया है वो कौन से पाठ से लिया गया है। बहुत अच्छा होगा जब आपको जैसे अंतरा अपनी पाठ्य पुस्तक है, ठीक है, अंतराल अपनी पूरा पाठ्य पुस्तिका है, तो उसमें आपको ये पता होना चाहिए कि कौन सी पाठ्य पुस्तक से है अंतरा या अंतराल, ठीक है, कौन से पाठ से है ये आपको पता होना चाहिए, लेखक कौन है, तो बहुत सोने पर सुहागा हो जाएगा। फिर देखिए आपको प्रसंग में दो नंबर मिल जाएंगे। व्याख्या दो अंक की है, जो भी आपको गद्यांश या काव्यांश दिया है उसकी व्याख्या बहुत अच्छे से करना है, जैसे कवि चाहता है, जैसे लेखक चाहता है, उस तरह के शब्दों का निर्माण करना है। जैसे मैंने अभी बताया कि जो शब्द रहते हैं वो कैसे आते हैं किसी के मस्तिष्क में, बहुत अधिक हमें पढ़ना होता है, सुनना होता है। सुनेंगे पढ़ेंगे तो मस्तिष्क में शब्दों का अंबार लग जाएगा। एकदम से आप सोचे कि मैं बहुत अच्छे शब्दों से कुछ लिखूं, नहीं हो पाएगा। कई कहते हैं ना, कई निरंतरता चाहिए इसमें। तो न्यूज़पेपर्स पढ़ें, पाठ्य पुस्तक पढ़ें, जो भी आपकी पठक पाठक जो सामग्री है उसको पढ़ें, ताकि परीक्षाओं में आपको अच्छे शब्द आ सकें। ठीक, तो इस तरह से आपकी व्याख्या हो जाएगी। भाषा किस तरह के शब्दों का, ये दो दो और ये पूरा छह अंक आपको प्राप्त हो जाएंगे। समझ आया? अगला प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक का उत्तर लगभग साठ शब्दों में दीजिए, तीन नंबर का है। धरती का वातावरण गर्म हो रहा है, कारण बताते हुए निवारण के उपाय भी बताइए। अब बहुत से लोग कारण तो बता देते हैं कि ये इसलिए हो रहा है तो ऐसा हो रहा है तो वैसा, निवारण भी तो बताइए। निवारण अर्थात उसका समाधान भी तो बताइए। निवारण का अर्थ होता है समाधान, ठीक है, कि क्या सुझाव है, समाधान, सुझाव, सुझाव भी तो देना है फिर हमें। धरती का वातावरण गर्म हो रहा है, कारण बताते हुए निवारण के उपाय भी बताइए। विकास की औद्योगिक सभ्यता, उजाड़ की अपसभ्यता, पर्यावरण संतुलन, मौसम चक्र का बिगड़ना, कारखाने और उद्योगों को शहरों से दूर लगाना, ठीक है, नदियों का संरक्षण, प्लास्टिक की थैलियों पर प्रतिबंध, ये समाधान दिए जा रहे हैं। अधिकाधिक वृक्षारोपण, ये सब यही है, ठीक है, द्वारा स्वच्छ और प्रदूषण रहित पर्यावरण। विकास की कारण क्या है, विकास का कारण क्या है ये, और उसका निवारण क्या है ये, ठीक, तो ये दोनों कारण और निवारण दिए गए हैं। अगला है, सूरदास कहाँ तो नैराश्य, ग्लानि, चिंता और क्षोभ के अपार जल में गोते खा रहा था। कहाँ यह चेतावनी सुनते ही उसे ये ऐसा मालूम हुआ किसी ने उसका हाथ पकड़कर किनारे पर खड़ा कर दिया। नकारात्मक मानवीय पहलुओं पर अकेले सूरदास का व्यक्तित्व भारी पड़ गया। जीवन मूल्यों की दृष्टि से इस कथन पर विचार कीजिए कि जब कहते हैं ना, मन चंगा तो कठौती में गंगा, अर्थात जब हमारा मन मन में जीतने की चाह हो, मन में जुनून हो, कुछ करने की हम ठान लो। आपने ये सुना होगा अवश्य कि मान लो तो हार है और ठान लो तो जीत है। कहते हैं कि अरे भाई हम अकेले क्या कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। जिनमें अकेले चलने के हौसले होते हैं उनके पीछे एक दिन काफिले होते हैं। ऐसा ही कुछ किया सूरदास ने। मुसीबतें या जो भी मुश्किलें आई या जो भी परेशानियां, विपत्तियां, ऐसा माहौल रहा कि उसकी जगह कोई और होता तो शायद हताश हो जाता, लेकिन झोपड़ी जलने और रुपए चोरी होने से सूरदास अत्यंत निराश। कुछ व्यक्तियों की सूरदास से ईर्ष्या, सब कुछ उसका नष्ट हो गया। अब वो क्या करे बेचारा, बहुत निराश। कुछ व्यक्तियों की सूरदास से ईर्ष्या थी। सूरदास सूरदास द्वारा विषम परिस्थितियों का सामना साहस और धैर्य के साथ करना। क्षीणकाय, दुर्बल, सरल मना सूरदास आत्मबल के सहारे ईर्ष्या और अन्याय के विरुद्ध सफल रहा। आत्मबल के सहारे, कहते हैं ना, विल पावर होना चाहिए। क्षीणकाय मतलब बेचारा, शरीर से भी दुबला पतला, मतलब इतना ऐसा नहीं कि कोई हिष्ट पुष्ट युवा हो, उसकी हालत भी ऐसी थी, लेकिन फिर भी उसका आत्मबल जो था वो स्वयं को संबल, इतना संबल प्रदान करना, अपने आप को बल प्रदान करना सबसे बड़ा होता है। कहते हैं ना, हम ही हैं अपने शत्रु और हम ही हैं अपने मित्र। हम चाहे तो अपने आप को आसमान पर पहुंचा लें और हम चाहें तो अपने आप को नीचे गिरा लें, ये हम पर निर्भर करता है। इसलिए हमें बहुत अच्छे से अपने मन को हमेशा सकारात्मक विचारों से ही लाना है। कभी भी ऐसा मत सोचना कि अरे मुसीबतें आ रही अब हम क्या करें। हर एक समस्या का हल है। आशा करती हूँ बहुत ध्यानपूर्वक आप सभी ने सुन लिया है और सुन लिया है तो इस सैंपल पेपर के माध्यम से परीक्षा का एक प्रतिरूप, प्रतिदर्श, सैंपल पेपर आपको समझ में आ गया है। इसी तरह से आपके जो प्रश्न अभी देखे हैं आपने, उसी के बेस्ड पर आपकी परीक्षा जो बारह मासी परीक्षा या बोर्ड परीक्षा होगी उसमें प्रश्न पूछे जाएंगे। तो बहुत अच्छे से तैयारी कीजिएगा, बने रहिएगा हमारे साथ। और आपको पता ही हर एक विषय के वीडियोस आप देख सकते हैं, सैंपल पेपर्स अवेलेबल है वो भी देख सकते हैं। साथ ही साथ सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं की वीडियोस भी हैं, देखते रहिए, बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए। Bye bye, thank you so much.